वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में follow करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Everyone, I hope you all are doing well. मैं Shivangi Singh study for civil services में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। आप एक बहुत ही अच्छे मन से, जोश भरे मन से और शांत दिमाग से पढ़ाई कर रहे होंगे। अब आखिर के टाइम पे रिवीजन के साथ साथ पाँच छह फुल लेंथ test लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसी श्रृंखला में ये हमारा test नंबर सेवन होगा। फुल लेंथ test होगा डेढ़ सौ क्वेश्चंस का। प्लीज एग्जाम लाइक कंडीशंस में test अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए और अगर कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं तो बस एक बार चाहे वीडियो की स्पीड बढ़ा के, चाहे नॉर्मल स्पीड पे आप ये वीडियो एक बार जरूर देख लीजिए। उससे एंड मोमेंट के कुछ छुटपुट पॉइंट्स, कुछ ऐसी चीजें जो शायद आप भूल रहे हों या कुछ ऐसे एरियाज जो आप भूल रहे हों कि रिवाइज करने हैं, वो सब आपकी आँखों के सामने आ जाएँगे, जिससे आप अपना पर्टिकुलर एरिया एक बार अच्छे से रिवाइज कर पाएँगे। इसके अलावा जो भी लोग 2024 की तैयारी करना चाहते हैं, शुरुआत से सिलेक्शन तक की तैयारी, जो कि एजेंडा है हमारा, अब तक आप समझ ही गए होंगे, उसके लिए आप हमारे पेड कोर्सेज के लिए हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी डिटेल्स दी हुई हैं। सभी सफिशिएंट स्टडी मटेरियल जितना सिलेक्शन के लिए बहुत ही जरूरी है आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और बाकी चीजें आप रिवाइज करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। एंड मोमेंट तक हिम्मत नहीं हारनी है, लगे रहना है। दिमाग को बार बार बेवकूफ बनाइए कि नहीं, आपको चीजें याद हैं और आपको चीजें रिवाइज करनी है। बस सोचने का मौका ही मत दीजिए अपने दिमाग को और बढ़िया तरीके से बस पढ़ाई करते रहिए। आप सब लोगों का एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा, ऐसी मुझे पूरी उम्मीद है और मेरी बेस्ट विशेस भी हैं। तो हम शुरुआत कर लेते हैं फिलहाल हमारे test की। Thank you.
पहला सवाल देखेंगे अब हम। देखिए, अब बस आप अच्छे से इसको पढ़ जाइए एक बार, ठीक है। जो चीजें आपको लग रही हैं नहीं आती उनको देख लीजिए। test देके बिल्कुल डिमोटिवेट नहीं होना है, बस इतना ध्यान रखिएगा। तो पहला सवाल देख लीजिए आप, ये बोल रहा है सही विकल्प का चयन कीजिए। कुछ किंगडम्स के नाम दिए हुए हैं और पूछा हुआ है वो कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स में फैली हुई थी। देखिए, अटेम्प्ट कीजिए, क्योंकि test अब आप अटेम्प्ट करेंगे। मैं आपको सही आंसर बताऊँगी और आप अटेम्प्ट करेंगे test अब फटाफट। और test में क्या कीजिए, थोड़ा सा डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चंस लगाए कीजिए, बिल्कुल भी जो क्वेश्चन नहीं आता उसमें तुक्का मारा कीजिए, तो उससे ये होता है कि ये पता चलता है हमें कितना याद हो रहा है। तो पांड्य साम्राज्य, चोल और चेरा दिया हुआ है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर है पहला और दूसरा। पांड्या किंगडम जो थी वो कहाँ कहाँ थी? वो थी आपकी तिरुनेलवेली, मदुरई, रामनड और साउथ ट्रावनकोर, ठीक है जी, दक्षिण ट्रावनकोर में। चोल किंगडम आपकी थी तंजोर और त्रिचिनोपल्ली, टी टी, ऐसे याद कर लो। चोल ये हो गया। चेर किंगडम आपकी जो थी वो केरला वाला पार्ट था, तो तमिलनाडु जैसे ही आएगा आप अपना थ्री वाला गलत कर देंगे तो आपका एलिमिनेशन से ही पहला आ जाएगा। चेर किंगडम किसमें थी? ये था आपका केरला वाला part, it was not in Tamil Nadu. दूसरा, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। अब ये पूछ रहा है आपके तीनों संगम लिटरेचर यहाँ पे तैयार हो जाएँगे। फर्स्ट संगम लिटरेचर किसकी चेयरमैनशिप में और कहाँ पे हुआ था, देखिए फटाफट और बताइए। तो इसका भी आंसर है आपका पहला और दूसरा, देख लीजिए। पहला याद कीजिए, सब याद करेंगे आप। पहला हुआ था then मदुरई में और तीसरा हुआ था मदुरई में। तो देखिए सबसे अच्छी बात मैंने आपको पहले test में भी बताई थी कि then मदुरई और मदुरई पहले लिख लो then मदुरई, नीचे लिख लो मदुरई और बीच में लिख लो कपाटपुरम, बस आंसर याद हो जाएगा। तो जब ये वंजी है तो वंजी तो गलत हो गया क्योंकि इसका आंसर मदुरई होना चाहिए। यहाँ पे यहाँ पहला जो हुआ वो हुआ आपका then मदुरई में, अगस्त्य थे। दूसरा हुआ आपका कपाटपुरम में और कौन थे? तोलकपियर। और तीसरा आपका हुआ मदुरई में और थे नक्कीरार। बहुत आसान हो जाएगा ऐसे याद करना। ऐसे करके एक टेबल बना लो, पहला, दूसरा, तीसरा, तीन ही हुए। और कहाँ पे? Then T M then Madurai, Kapatapuram M और Agastya T M A Agastya, Tolkappiyar K T और एम का आपका नक्रियार। देखो ए टी एन तो हो गए अध्यक्ष और टी एम के एम हो गया आपका जगह जहां पे संगम लिटरेचर ऑर्गेनाइज हुई। बस इसके अलावा अब ना तो इसे दोबारा देखोगे और डायरेक्ट पेपर में ठीक करोगे। तीसरा, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। ये बोल रहा है प्रसिद्ध ग्रंथ, पुस्तकें और उनके राइटर, कुमार संभवम, कीर्तार्जुनियम, नैषिध्य चरितम और आपका ह्याग्र विवध। और आप इसमें से राइटर्स बता दीजिए, लिस्टिंग वीडियो का है वैसे ये क्वेश्चन, पर कोई बात नहीं, जिनका नहीं प्रिपेयर है कोई बात नहीं, यहाँ हो जाएगा। तो इसका आंसर आपका बी हो जाएगा। सेकंड, बिल्कुल चलो रिवाइज करते हैं। ये जो कीर्त्यार्जुनियम है ये है भैरवी का, और नैषिध्य चरितम है आपका जिसमें श आ रहा है तो ये श्रीहर्ष का है, ऐसे याद कर लेते हैं इसको। और ह्याग्री विवध ये आपका है मेंथा का। फिर आपका पहला गलत है तो कुमार संभवम आपका किसका है? बहुत फेमस है कुमार संभवम, तो यह है आपका कालिदास का। तो आपका भट्टी का क्या है? भट्टी का एक टेक्स्ट है आपका, यहाँ पे बता देती हूँ मैं आपको, वो है रावण वध। रावण वध। फोर्थ देख लीजिए, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। महाजनपद और उनसे रिलेटेड रूलर्स दिए हुए हैं, उनसे संबंधित शासक दिए हुए हैं, कौशल, वज्जी, छेद, वत्सा, बता दो। तो आंसर इसका है सेकंड और फोर्थ। देख लो, आ, कौशल जो था आपका उसके थे प्रसन्नजीत, फिर आपके वज्जी के थे आ, चेतक, ठीक है ये। छेदी के थे आपके, छेदी या फिर चेट्टी, शिशुपाल, प्रद्योत नहीं थे। वत्सा के थे आपके उद्यन, प्रद्योत किसके थे? अवंती के, और आपके ये किसके थे? कौन सा गलत हुआ है? विराट, ये तो याद रखिएगा मत्स्य थे। फिफ्थ, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। आगे आपका first Buddhist council, second, third और फोर्थ, चारों के कहाँ पे हुई और क्या बोलते हैं कौन से राजा के टाइम पे हुई, तो ये यहाँ पे याद हो जाएगा आपका। तो इनकरेक्ट इसमें से आपका सेकंड है। अब मैं आपको बता देती हूँ, पहली हुई राजगृह में, अजातशत्रु थे हर्यंक डायनेस्टी के। पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ हुई? राजगृह में, रटते रहो। सेकंड कहाँ पे हुई? राजगृह के बाद आपकी वैशाली में, तक्षशिला नहीं वैशाली। और कौन थे? कालाशोक थे, बिल्कुल ठीक बात है। तीसरी आपकी कहाँ हुई? तीसरी आपकी पाटलिपुत्र में हुई। तो कहाँ पे चल रहे हो अभी आप? राजगृह के बाद गए आप वैशाली, वैशाली के बाद जा रहे हो आप पाटलिपुत्र, और ये मौर्य डायनेस्टी के टाइम की। चौथी के टाइम पे आप बिल्कुल कश्मीर चले जाओ ऊपर, ये तो यहीं पे हो रही है ईस्ट की तरफ आपकी, और फिर आप कश्मीर जाओ और फिर आपकी हुई कनिष्क का टाइम था कुषाण डायनेस्टी का। सिक्स्थ, ऋग्वैदिक काल में प्रयुक्त होने वाले कुछ शब्द के संबंध में आपको गलत बताना है, इनकरेक्ट। धान्य का मतलब बुआई या बोना, श्रेणी का सिकल, दराती, क्षेत्र का कृषि योग्य क्षेत्र, कल्टिवेटेड फील्ड, और घृत का है मक्खन। इनकरेक्ट बताइए। तो आपका पहला है धान्य, क्या था बताया तो था आपको मैंने। धान्य, धान्य का मतलब, मतलब था ग्रेन्स था ना, अनाज। और बाकी आपके ठीक दिए हुए हैं, ये आप देख लो। घृत में आपका घी या फिर मक्खन आ जाएगा। और आपका एक, एक था विष, विष का क्या मतलब होता था? क्लैन, गण का लीनिएज, वैप का टू सो, वाप, वी ए पी, ठीक है जी। सेवेंथ, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें। अब तो ठीक है ना पेन, किसी को प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है पेन से मेरे? और इनकरेक्ट ऑप्शन पूछ रहा है ये। भारत में मानव का पहला प्रमाण कहाँ मिला? एविडेंस ऑफ ह्यूमंस नर्मदा में। और पुराशान पुरापाषाण काल में मनुष्य को पशुपालन और कृषि का ज्ञान नहीं था। और कर्नाटक में स्थित ईशमपुर पुरापाषाण काल के उपकरण बनाने का एक बहुत ही महत्वपूर्ण केंद्र था। और दमदमा जो है मीसोलिथिक साइट है जो कहाँ पे सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ यूपी में थी। बताइए। तो सेवेंथ का आंसर हो जाएगा डी। आपको पता है दमदमा यूपी में नहीं है, दमदमा एक मेसोलिथिक साइट वो यूपी में है लेकिन सहारनपुर में नहीं है। कहाँ पे है? प्रतापगढ़ में, सहारनपुर में नहीं है, इट इज इन प्रतापगढ़। और ये देख लो ईशमपुर कहाँ है? कर्नाटका में है। पेलियोलिथिक पीरियड के, के टाइम पे ह्यूमंस को नॉलेज नहीं थी एनिमल हस्बेंड्री एग्रीकल्चर की। और हमेशा याद रखना ह्यूमंस के पहले साक्ष्य मिलते हैं आपके नर्मदा रीजन से। एट्थ, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। अब ये बोल रहा है कि प्रतापगढ़ से मिले हैं आपको जो मदाहा है, हड्डी और सींग से बने उपकरण। पशुपालन की शुरुआत हुई मध्य पाषाण काल से। मध्य प्रदेश में स्थित मध्य पाषाण कालीन स्थल है एक मीसोलिथिक साइट है पैसरा, वहां से झोपड़ियां मिली, हट्स। और उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ से आपको मिला क्या बोलते हैं, चपानी मांडो जगह है जो कहाँ पे है, ये आपका प्रतापगढ़ में, वहां से आपको जंगली धान, वाइल्ड पैडी के साक्ष्य मिले। तो गलत इसमें से सी हो जाएगा। क्यों गलत है ये? जो आपकी पैसरा है, आप तो थोड़ा सा भी किसी ने पढ़ा है तो पैसरा एमपी में नहीं है, Pesra is not in MP, Pesra is in Bihar. Ninth, Kautilya के अर्थशास्त्र में वर्णित अध्यक्षों के संबंध में आपको गलत विकल्प चयन करना है। जो प्रेसिडेंट उन्होंने मेंशन कर रखे हैं, पाणाध्यक्ष, सुराध्यक्ष, कुप्याध्यक्ष और सीताध्यक्ष, ये कौन कौन थे, इससे आपको गलत बताना है। तो इसमें आपका सी गलत दिया हुआ है। कुप्याध्यक्ष जो है स्लॉटर हाउस, बूचड़ खाने का अध्यक्ष जो है नहीं था, जो आपका आ, ये है कुप्याध्यक्ष, ये आपका फॉरेस्ट्स का हेड होता था, मतलब जंगलों का, वनों का अध्यक्ष था। पाणी अध्यक्ष आपका ठीक है बिल्कुल, डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स, और सूराध्यक्ष आपका आबकारी विभाग का, एक्साइज डिपार्टमेंट का, बिल्कुल ठीक है। सुना अध्यक्ष जो था, सुना, एस यू एन ए, ये तो है सुरा। अब अगर ये आए एस यू एन ए तो वो था आपका बूचड़ खाने का अध्यक्ष। सीताध्यक्ष आपका कृषि के अध्यक्ष थे, बिल्कुल ठीक है। और कुप्याध्यक्ष मैंने आपको क्या बताया, फॉरेस्ट का है ये। टेंथ, अवध में निम्नलिखित नवाबों को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें। सादत खान, सफदरजंग, सिराजुद्दौला और आपका आसफुद्दौला। आपको इनके नाम पता होने चाहिए, आपके टाइम पीरियड। तो ये ठीक है, अरेंज्ड हैं बिल्कुल, या नाम आपको याद रखने हैं। सादत खान का टाइम पीरियड मैं आपको बता रही हूँ 1722 से 39 तक। फिर सफदरजंग आपका था 1739 से 54 तक। शुजाउद्दौला था 1754 से आपका 75 तक, और आसफुद्दौला था आपका 1775 से 97 तक। ठीक है, फिर से आपको कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है, पतला वाला लेना पड़ेगा। ये आपका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको अरेंज करना है। तो पहली टेक्सटाइल मिल बॉम्बे में, फिर रिश्रा, फिर स्टील का प्रोडक्शन इंडिया में पहली बार, और शुगर इंडस्ट्री का डेवलपमेंट बाय इंडियंस आपको बताना है कैसे। तो आंसर इसका सी हो जाएगा, one two three and four. And ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको पहले बॉम्बे का पता होना चाहिए। दिस इज 1854। देखिए मुझे नहीं लगता अब राइटिंग में कोई प्रॉब्लम आनी चाहिए, बहुत साफ लिख रही हूँ मैं। फिर आपका रिश्रा का है 1855, एक साल बाद ही, और प्रोडक्शन स्टील का 1874, और ये है आपका 1904। तो मुझे अब मेरे ख्याल से राइटिंग ठीक आ रही होगी।
ट्वेल्थ, निम्नलिखित में से कौन 1901 में गठित सिंचाई आयोग के अध्यक्ष था? बहुत आसान क्वेश्चन है। इरिगेशन कमीशन जो बना था उसके कौन थे अध्यक्ष, बताइए जल्दी। ट्वेल्थ का आंसर क्या हो जाएगा? सर कॉलिन स्कॉट मॉनक्रीफ, देखते ही याद आना चाहिए। मैकडोनल्ड कौन थे? ये फेमाइन कमीशन के थे जो 1899 में गठित हुआ था। रॉबर्टसन कौन थे? रॉबर्टसन आपके रेलवे वाले थे, R for railway, R for Robertson, 1909। Famine commission कब आया था आपका? 1909 में। और थॉमस रेली, ये तो आप जानते होंगे, यूनिवर्सिटी कमीशन 1902 में। तेरह, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध, सेकंड एंग्लो मराठा वॉर में कौन कौन सी ट्रीटी साइन हुई? बसीन, सालवाई, पुरंदर या सूरत? तो याद रखिए केवल पहली ट्रीटी ऑफ बसीन। देखिए पहले वाले में जो फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर हुआ 1775 से 82 तक, उसमें साइन हुई, साइन हुई सालबाई की ट्रीटी, फिर पुरंदर की, फिर सूरत की। तो एस पी एस ये उस दौरान साइन हुई थी, ठीक है। अ, पहले बल्कि ये हुई थी आपकी एस पी एस, इधर से उधर याद करना। सूरत की हुई थी, अ, 1775 में, पुरंदर की हुई थी 1776 में, ब-, सालबाई की हुई थी आपकी, अ, सॉरी पुरंदर की 1776 में, ठीक बताइए, हाँ, सालबाई की हुई थी 1782 में। तो ये एस पी एस ऊपर की तरफ जाते हुए याद कर लो, 75, 76, 82, सेकंड एंग्लो मराठा वॉर। फर्स्ट के टाइम पे आपकी हुई, अ, फर्स्ट के टाइम पे ये हो गई, सॉरी हाँ, सेकंड के टाइम पे आपकी हुई बसीन की संधि। बसीन की संधि हुई आपकी 1802 में। तो ये आपको ऐसे भी पूछ सकता है, तो याद रखना, ठीक है। एस पी एस प्लीज याद रखना। सूरत, पुरंदर, जैसे एम एम एस किसका था, मैंने बताया था ना एम एम एस, बताओ जल्दी कौन सी वॉर्स के थे ये। फोर्टीन, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। अब ये कुछ सिद्धांत दिए हुए, सेफ्टी वॉल्व थ्योरी किसने दी थी, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी किसने दी थी, प्रकाश संवाहक सिद्धांत, लाइटनिंग कंडक्टर थ्योरी किसने दी थी, बता दो फटाफट से। तो इसमें सेकंड और थर्ड बिल्कुल ठीक है। आपका जो सेफ्टी वॉल्व थ्योरी थी वो दी थी आपकी लाला लाजपत राय ने, ना कि बिपिन चंद्र पाल ने। और आपकी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी दी थी, अ, रजनी पालमे दत्त ने और कंड-, लाइटनिंग कंडक्टर गोपाल कृष्ण गोखले में। और किससे रिलेटेड थी ये थ्योरीज? भाई जब फो-, कांग्रेस का गठन हुआ तो इन लोगों ने कहा था कांग्रेस का जो गठन है ना वो इसलिए करा है इन्होंने कि that is a conspiracy theory, इन्होंने कहा था कि लाइटनिंग कंडक्टर थ्योरी है, ठीक है। फिफ्टींथ, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। ये बोल रहा है प्रथम एंग्लो मैसूर युद्ध के परिणाम स्वरूप मद्रास की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। आ गया एमएमएस। और दूसरी में हुए मैंगलोर और तीसरी में श्रीरंगपट्टनम। बिल्कुल कोई गलत नहीं, मैंने बताया ना एमएमएस।
एमएमएस याद कर लो। एमएमएस है आपका एंग्लो मैसूर वॉर से संबंधित, ठीक है। आपकी मद्रास की है 1767 से 769 और फिर आपकी सेकंड मैंगलोर की है 1779 से 1784 और श्रीरंगपट्टनम की है 1790 से 92। 16 निम्नलिखित राज्यों को जो सहायक संधि के अंतर्गत शामिल किए गए थे को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें। The following states that were annexed under the subsidiary alliance in chronological order. Peshwa, Tanjore, Scindia, Jodhpur. किसकी थी सहायक संधि? लॉर्ड वेलेजली की। कौन से साल में आई थी? 1798 में। तो उसमें कैसे कैसे विलय हुआ था मुझे बताइए आप। तो इसका आंसर आपका ए हो जाएगा, सेकंड, फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ। तो सबके ईयर देख लो और बस बात बन जाएगी। तो पेशवा आपके 1801, तंजौर आपका 1799, सिंधिया आपके थे 1804 में हुआ ये एनेक्स, जोधपुर हुआ आपका 1818 में, और सबसे पहले कौन सा हुआ था? हैदराबाद हुआ था 1800 में, 1798 और 1800 में। तो हैदराबाद, तंजौर, पेशवा, फिर भोंसले ऑफ बराड़ 1803 में, फिर सिंधिया और फिर जोधपुर। ये है इसका क्रम। सेवनटीन्थ, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। अभी ट्रीटीज हैं कुछ, सगौली की, लहासा की और गंडमक की। तो बताइए ईयर्स दिए हुए हैं और किसने क्या रिप्रेजेंट किया ये पूछा हुआ है। पहला ठीक है केवल, अब आप देख लीजिए प्लीज। सगौली 1816 याद करते रहो, एंग्लो नेपाल बिल्कुल ठीक, ट्रीटी ऑफ लहासा तिब्बत से रिलेटेड थी भाई, बच्चे को भी पता है, और गंधमक आपकी थी अफगान से रिलेटेड 1904 और 1879। एटीन्थ, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। 1799 में उत्तर प्र, पूर्वी uttar pradesh के अवध में वजीर अली खान के नेतृत्व में कौन सा विद्रोह हुआ? नागरिक विद्रोह, सिविल रिबेलियन। संन्यासी विद्रोह मजनू शाह, मूसा शाह, भवानी पाठक और देवी चौधरानी के नेतृत्व में बिहार और बंगाल में हुआ था। कौन सा? संन्यासी रिवोल्ट। कौन सा सही है बताओ? ठीक है बिल्कुल दोनों। ये आपका कितने तैयार हो गए? सिविल रिबेलियन 1799 का, संन्यासी आपका मजनू शाह, मूसा शाह, भवानी पाठक और देवी चौधरानी। याद करते चलो। निम्न में से गलत चुनिए, इनकरेक्ट ऑप्शन। पैका, कूका, वहाबी और नारकेल बेरिया आपके लीडर्स के नाम पूछे हुए हैं। गलत पहला हो जाएगा। पाइका आप जानते हैं बहुत अच्छे से, बहुत बार कराया है। 1817 उड़ीसा का था, बख्शी जगबंधु विद्याधर, मुकुंद देव और दीनबंधु। कूका मूवमेंट कहाँ का है, कौन सा एरिया था? पंजाब का, 1840 से 1872 वाला टाइम पीरियड चल रहा था। आपके भगवत जवाहरमल थे। वहाबी मूवमेंट आपका था 1830 से, याद रखिएगा। और ये आपका कौन से एरिया में था? ये था बिहार में, Bengal, north west frontier province, इन सब जगहों पे। और नार कलबेरा अपराइजिंग था आपका 1831 में। ये आपका परगनाज में था, चौबीस परगना में। टीटू मीर थे इसके लीडर। ठीक है अच्छा मैं आपसे एक पूछ लूँ अब, क्योंकि देखिए इतनी तैयारी तो हो गई है, क्या आप बता पाएँगे? आप मुझे बताएँगे पागलपंथी, पागलपंथीज, इसका ईयर बता दीजिए मुझे, कहाँ हुआ था और कौन कौन से इसके लीडर्स थे ये बता दीजिए। ठीक है, ट्वेंटी, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। करेक्ट ऑप्शन आपको अखबार दिए हुए हैं और उनके संपादक बंदी जीवन, कीर्ति, मिलाप और संध्या। सब रिवाइज कर रहे हैं अब हम जल्दी जल्दी, ठीक है। तो पहला, दूसरा और तीसरा बिल्कुल ठीक है इसमें। अब बंदी जीवन जो है आप जानते हैं सचिंद्र सान्याल बंगाल का था ये न्यूज़पेपर, कीर्ति न्यूज़पेपर ये आपका था पंजाब का 1926 का, ठीक है ये बात, संतोष सिंह। मिलाप न्यूज़पेपर उर्दू लैंग्वेज का था 1923 का, और ये आपका एम चाँद का था, लाहौर से ये पब्लिश होता था। और जो संध्या था, संध्या आप जानते होंगे ब्रह्म बंधव उपाध्याय का था, ठीक है, और 1906 का था संध्या, ब्रह्म बंधव उपाध्याय। 21 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. 1896 में जो सेशन हुआ कलकत्ता 1896 का, उसमें वंदे मातरम पहली बार गाया गया। फिर 1909 में मुंबई में सेशन हुआ जहां पे इंडियन काउंसिल्स एक्ट पारित किया गया 1909 का। फिर सूरत का सेशन होता है 1907 में, जिसमें कांग्रेस का स्प्लिट हो गया। कौन सा आपका गलत है? इसमें आपका बी गलत हो जाएगा। बिल्कुल रिवीजन के मूड से बैठिए, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। आपका जो ये सेशन हुआ 1896 का, इसमें वंदे मातरम गाया गया। इसके चेयरमैन कौन थे आप जानते हैं? इसके चेयरमैन थे आपके रहमतुल्लाह एम सयानी। मैं आपको चेयरमैन भी बता देती हूँ साथ साथ। ये जो आपका सेशन था ये लाहौर में हुआ था, जहां पे इंडियन काउंसिल्स एक्ट पास हुआ था, नॉट इन मुंबई। और यहाँ पे थे मदन मोहन मालवीय अध्यक्ष। फिर आपके सूरत में एक सेशन होगा 1907 का, जहां पे कांग्रेस पार्टी जो है स्प्लिट हो जाएगी, और यहाँ पे चेयरमैन कौन थे? रास बिहारी घोष। 22 निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, consider the following statements. B R Ambedkar ने 1924 में क्या स्टार्ट किया? डिप्रेस्ड क्लासेस मूवमेंट महाराष्ट्र से। और ईवी रामास्वामी नायकर ने सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट। देखिए अब ये सवाल नहीं गलत होने चाहिए, क्योंकि अब वो स्टेज नहीं है आपकी कि आप तो तेज पढ़ा रही हैं, आप तो धीरे पढ़ा रही हैं। क्रिटिसिज्म की स्टेज नहीं बची है अब, प्रिपरेशन की बच रही है केवल, लास्ट मिनट प्रिपरेशन। तो भैया ठीक है ये बिल्कुल दोनों, याद रखिएगा ये चीज। B R Ambedkar depress class 1924 Maharashtra, E V Ramaswamy Naicker self respect 1925 Tamil Nadu. फिर आपका ट्वेंटी थर्ड है, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। करेक्ट ऑप्शन शारदा कानून आपका, अगस्त घोषणा, कैबिनेट मिशन घोषणा और हिंदू महिला संपत्ति कानून। किस कौन से वाइसरॉय के टाइम की बातें हैं ये, ये पूछ रहा है ये, बताइए इसमें से गलत कौन सा है, सही पूछ रहा है सॉरी। तो आप जानते हैं अगस्त घोषणा किसके टाइम पे हुई थी? लॉर्ड लिनलिथगो। कौन सा साल था? 1940। और फिर आपका शारदा एक्ट, शारदा एक्ट 1930 का है, पहले तो ईयर याद रखिए। 1930 में कौन था? इरविन था।
फिर कैबिनेट मिशन कब आया? कैबिनेट मिशन बताइए, बच्चा बता देगा 1946 का है ये, और ये वेवल के टाइम का है। हिंदू विमेन प्रॉपर्टी एक्ट किसके टाइम का है? 1937 का है ये, और ये था आपका लॉर्ड ऑकलैंड के टाइम का। 24 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। कुछ कमिटीज दी हुई हैं, उनसे संबंधित नेता दिए हुए हैं, मतलब जो भी उनके फाउंडर थे नेता, सभी नेता थे उस वक्त। यूनाइटेड इंडियन कमेटी, बहिष्कृत हितकारिणी सभा, सत्यशोधक समाज, इंडियन लीग। इनकरेक्ट बताइए। तो बहिष्कृत हितकारिणी सभा बताइए, महात्मा गांधी की थी क्या? 1924 बी आर अंबेडकर, 1924 बी आर अंबेडकर। सत्यशोधक समाज कौन से साल का था? पुणे का, ज्योतिबा फुले 1873। ये सब एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मैं आपको बता रही हूँ। इंडियन लीग 1875 और यूनाइटेड इंडियन कमेटी 1883, विमेश चंद्र बनर्जी। 25 कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है फटाफट। Vishwa Bharati Vidyalaya, Hindu Mahasabha, women's India association, Hindustan Republican association. अच्छा, किसी को एक भी ना आता हो तो एक बार को ऐसा कर लेते हैं, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन पता है सबको? 1924। विश्व भारती 1921 किसका है ये? रविंद्रनाथ टैगोर का। हिंदू महासभा 1915, ये सबको पता होगा, Madan Mohan Malviya. Women's India association 1917 important है, कौन थी? लेडी सदाशिव अय्यर, याद रखिएगा, ठीक है। और आपकी all India trade union AITU इसी टाइम की है, तो मैं बता देती हूँ AITU। राइटिंग बहुत अच्छी आ रही है, अब देखो मैं वो मत करना। 1920, ये कौन थे यहाँ पे? नारायण मल्हार जोशी। तो हाँ, आंसर क्या हो गया इसका? ये तो मैंने बताया ही नहीं, तो आंसर तो बता ही लोगे अपने आप, सेकंड थर्ड वन और फोर। 26 दिल्ली सल्तनत के संबंध में आपको सही विकल्प का चयन करना है। दिल्ली सल्तनत ये पूछ रहा है, कुछ डिपार्टमेंट्स हैं और वो किससे से संबंधित थे। दीवाने को ही पूछ रहा है, इंशा, दीवाने अर्ज और दीवाने इश्तिहाक। 100 बार बताया ये इश्तिहाक, इश्तिहाक तो मैंने इतनी बार बताया पेंशन का है। चौथा गलत हो जाएगा तो आंसर अपने आप से ए आ जाएगा, एलिमिनेशन लग जाएगा। दीवाने को ही कौन सा था? एग्रीकल्चर का था, इंशा कॉरेस्पॉन्डेंस का था, है ना, पत्रचार जो विभाग था। अर्ज मिलिट्री था, इश्तिहाक आपका आप जानते हैं पेंशन डिपार्टमेंट था। बहुत ही बार करा दिया देखो तो test में, सारे इंपॉर्टेंट वाले ही test में आपके कराए जा रहे हैं। और अच्छा बचा कौन सा? अपील्स का कौन सा था डिपार्टमेंट? अपील्स का होता था रिसालत, अपील रिसालत, अपीलीय रिसालत, उसमें भी ल आ रहा है और इसमें भी ल आ रहा है, इंग्लिश में भी हिंदी में भी, ऐसे याद कर लो। 27 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। अब ये क्या कह रहा है? दीवाने अर्ज किसने इंट्रोड्यूस किया? दीवाने उनजारत से दीवाने अर्ज अलग कर दिया। और एफएसटी ने क्या करा? दीवाने बंदगान की शुरुआत करी और एमबीटी ने दीवाने खैरात स्टार्ट किया। ये पूछ रहा है ये।
तो पहला और दूसरा ठीक है बिल्कुल। बलबन ने क्या करा, दीवाने उनजारत को, उनजारत था फाइनेंस का डिपार्टमेंट, ठीक है, एफ आई एन लिख देती हूँ इसके ऊपर, जिसे राइटिंग नहीं समझ में आ रही उसे जबान तो आ रही है समझ में, एफ आई एन लिखा है ये, और उसको सेपरेट किया अर्ज से, तो अभी ऊपर देख क्या मिलिट्री डिपार्टमेंट। एफएसटी ने क्या बनाया था, एफएसटी ने बनाया था दीवाने बंदगान प्लस दीवाने खैरात, ये वो था ना स्लेव्स वाला डिपार्टमेंट और चैरिटी वाला डिपार्टमेंट, ठीक है। 28 ये आपके गुरुज के बारे में दिया हुआ है, सिख गुरुज के बारे में सही बताना आपको, गुरु नानक देव, गुरु अंगद, गुरु रामदास, गुरु अर्जुन देव, बताइए। तो सारे ठीक हैं। और अब देख लीजिए, नानक जी ने स्टार्ट किया था लंगर सिस्टम और संगत सभा, अंगद थे फादर गुरुमुखी स्क्रिप्ट के, रामदास ने आप जानते हैं अमृतसर में वो तालाब बनवाया था, और गुरु अर्जन देव ने गुरु ग्रंथ साहिब जी का कंपाइलेशन किया था। 29 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। आपको राजवंश और उनके संस्थापक, most famous question of study for civil services test series घोषित कर दिया जाता है इसे। तो चालुक्य, राष्ट्रकूट, कारकोट, उत्पाल, तो गलत कौन सा है इसमें से? पहले तो गलत पहला ही है। चालुक्य डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे? वेंगी डायनेस्टी जिसको बोलते हैं, चालुक्य। राष्ट्रकूट के कौन थे? दंती दुर्ग थे। कारकोट के कौन थे? दुर्लभ वर्मन थे। और दुर्लभ उत्पाल के कौन थे? अवंती वर्मन थे। और चालुक्य डायनेस्टी के कौन थे? वो थे आपके जयसिंह फर्स्ट। और इसमें से कोई नहीं है एक्चुअली गलत, ये सारे ठीक हैं और ये ए गलत नहीं है इसमें से। ये सवाल अब मैंने पलट दिया है क्योंकि चालुक्य इसी सारे प्रिपेयर कर लीजिए आप। चालुक्य जो थी आ, इसमें हाँ गलत ये होगा कि चालुक्य बदामी नहीं थी डायनेस्टी, चालुक्य वेंगी के थे विष्णुवर्धन, और चालुक्य बदामी के कौन थे? जयसिंह फर्स्ट, ठीक है हाँ। तो चालुक्य बदामी, फिर से बता रही हूँ, ये वेंगी है, इसके Vishnuvardhan, V for Vengi, V for Vishnuvardhan, और बी फॉर बदामी और जे फॉर जयसिंह, जय सिंह वन। किसे नहीं आ रही राइटिंग समझ? थर्टी निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, select the incorrect option. Writers और बुक दिए हुए इनायत खान बुक्स दी हुई हैं आपकी, तबाकत नासिरी, किताबुल रहला, मुंतखाब उत तवारिख। तो पहला गलत है, देखो रिहला ठीक है तो सबको पता है मोरक्को से आया था ये, और रिहला लिखी थी इसने, और इनायत खान ने लिखी थी शाहजहां नामा, याद रहेगा। और तबाकत नसीरी बहुत ही फेमस मिनहात, मिनहाज की है, मिनहाज की, और बदौनी की है मुक्त मुंतखाब उत तवारिख। थर्टी वन निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। ये कह रहा है मोहम्मद हबीब के अनुसार मध्यकालीन भारत का राजनीतिक इतिहास अलाउद्दीन खिलजी से शुरू होता है। शाहजहां ने स्टैब्लिश की थी शाहजहानाबाद 1638 में। दिल्ली को लास्ट कैपिटल बनाया था मुगल्स ने 1644 में, और दिल्ली को जब अफगान से बाबर ने छीन लिया तो दिल्ली को मुगल शक्ति का केंद्र बनाया था।
तो फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ ठीक है, थर्ड क्यों गलत है? शाहजहां ने <clears throat> स्टैब्लिश किया शाहजहानाबाद दिल्ली में 1638 में, फिर दिल्ली को जो लास्ट कैपिटल बनाया ना मुगल्स का, वो 1644 में नहीं बनाया, वो बनाया 1648 में। अब किसको नहीं समझ आई ये राइटिंग? आई होगी सबको समझ। कई बार ना ऐसा होता है, फॉर्मेट चेक कर लिया करो अब अपना, यूट्यूब का भी आप वो बढ़ा दिया करो। 32 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। ये बोल रहा है घियासुद्दीन तुगलक ने क्या स्टैब्लिश किया? तुगलकाबाद, तीसरी, तीसरा शहर था ये। जहांगीर ने बनाया जहांपनाह नगर, चौथा था। फिरोज शाह तुगलक ने बनाया फिरोजाबाद, फिफ्थ था। छह सिटीज बनाई थी ना, शेरशाह सूरी ने बनाया शेरगढ़ या फिर दिल्ली शेरशाही, जो सिक्स्थ सिटी थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गलत कौन सा है? बी गलत है। देखो छह सिटीज याद रहेंगी, थर्ड, थर्ड है तुगलकाबाद घियासुद्दीन तुगलक की। ये जो फोर्थ सिटी थी ये जहांगीर कहां से आ गया इस वक्त? जहांगीर की नहीं थी ये, ये थी एमबीटी की, मोहम्मद बिन तुगलक की। तो जहांगीर की नहीं है ये, एमबीटी की है। फिरोज शाह तुगलक की फिरोजाबाद है, ठीक है। शेरशाह सूरी की नहीं, ये है, ठीक है। 33 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। ये बोल रहा है सेवा समिति, किसने स्टैब्लिश की? हृदयनाथ कुंजरू ने prayagraj में 1914 में, और वल्लभ भाई पटेल के लीडरशिप में कराची में एक सेशन आयोजित हुआ था, जिसके अधिवेशन में गांधी जी को लंदन में होने वाले दूसरे गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व करने के लिए नामित किया गया था। तो बात ठीक है, बिल्कुल देख के जाओ। 34 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट। ये शासक का नाम और उनकी उपाधि पूछ रहा है। क्या क्या थी? हातिम टू किसकी थी, नायब खुदाई किसकी थी, उम्दतुल निस्वान किसकी थी और उलुग खान किसकी थी। तो सेकंड गलत है आपका। आपको कुतुबुद्दीन ऐबक की देख लो एक बार। पीलबख्श, लखबख्श, कुरन खवान, हातिम टू, ये इसकी थी। इल्तुतमिश की कौन कौन सी थी? सुल्तान सईद, मिन्हाज ने कहा था सुल्तान सईद। और रजिया की थी उम्दत उल निस्वान, ये तो याद रहेगा ही। बलबन की थी घियासुद्दीन जब वो सुल्तान बना, उलुग खान और नाबे खुदाई, ये और ये बलबन की थी, ठीक है। 35 निम्नलिखित मुगल शासकों को उनके शासनकाल के वर्ष पर आरोही क्रम में आप व्यवस्थित करेंगे, पहले कौन बाद में कौन, देख लीजिए एक बार। इसका आंसर आपका ए हो जाएगा, मैं आपको बता दे रही हूँ बिल्कुल अच्छे से याद रखिएगा। पहले अकबर, जहांगीर, शाहजहां और फिर औरंगजेब। सबसे पहले, सॉरी दिखाई नहीं होगा ये तो यहाँ चला गया, अकबर, अकबर के बाद, अकबर के बाद जहांगीर, जहांगीर के बाद शाहजहां, शाहजहां के बाद औरंगजेब। और अकबर का टाइम पीरियड 1556 से 1605, 1605 से आ, एक मिनट, अकबर का टाइम पीरियड क्या है? 1556 से 1605। जहांगीर का क्या है? 1605 से 1627। शाहजहां का है 1628 से हम्म, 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 1658 और औरंगजेब का है 1658 से 1707। ये है क्रम। 36 नवीनतम खनिज डेटा, latest मिनरल डेटा आ गया है। मिनरल्स और उनका पहला रैंक पूछा है। टिन में, यूरेनियम में, टंगस्टन में, जिंक में कौन है बताइए। तो भाई देख लीजिए इसको फटाफट से। टंगस्टन में उड़ीसा नहीं है, टिन का याद करो छत्तीसगढ़, टिन छत्तीस, टिन, टिन छत्तीस, ऐसे uranium Andhra, uranium Andhra. Tungsten का आपको जो है कोई उत्पादन नहीं है यहाँ पे, फर्स्ट कुछ नहीं है तो काट दो टंगस्टन, इसलिए यहाँ पे दिया हुआ जिससे याद रहे। और जिंक है राजस्थान, ये तो आसान है। 37 ये आपका खनिज डेटा है, फिर से ये आपसे बोल रहा है सिल्वर, चांदी का सबसे बड़ा प्रोड्यूसिंग state कौन सा? राजस्थान, फिर कर्नाटका। राजस्थान के पास सबसे ज्यादा भंडार है सिल्वर का, फिर कर्नाटका, झारखंड के पास है। और ऑफशोर जो रीजन है, अप, अपतटीय जो क्षेत्र है, उसमें हाईएस्ट नेचुरल गैस प्रोड्यूस होती है, फिर असम में, फिर राजस्थान में, फिर त्रिपुरा में। तो इसका आंसर बिल्कुल ठीक है, तो याद रखिएगा आप लोग, दो टॉप याद रखिएगा। सिल्वर का अगर टॉप पूछूं मैं आपसे तो राजस्थान कर्नाटका होना चाहिए आपको, भंडार पूछूं तो कर्नाटका झारखंड, मतलब राजस्थान कर्नाटका फिर झारखंड। ऑफशोर का मैं आपसे नेचुरल गैस पूछूं तो पेट्रोलियम की बात नहीं हो रही है, तो आपका ऑफशोर रीजन, उसके बाद असम, उसके बाद राजस्थान, उसके बाद त्रिपुरा। 38 गलत विकल्प का चयन करना आपको। एग्रीकल्चर डेटा 2023 का दिया हुआ है, फसलें और उत्पादन में प्रथम राज्य, कॉटन, क्रूड पाम ऑयल, कच्चा ताड़ का जो तेल होता है, ग्राम कोकोनट, बताओ। तो देखो सी गलत हो जाएगा, चने का प्रोडक्शन गलत दे रखा है। पहले तो कॉटन का याद रखो, गुजरात, बिल्कुल रट लो, सिर्फ एक एक याद रख के चले जाओ पेपर में, बता रही हूँ बिल्कुल क्वेश्चन गलत नहीं होगा, रटो इसे। कॉटन गुजरात, कॉटन के कपड़े गुजरात में बहुत अच्छे मिलते हैं, ठीक है, ऐसे करके याद कर लो। कच्चा तेल, क्रूड पाम ऑयल आंध्र प्रदेश, बिल्कुल ठीक है, ये तो दोनों बिल्कुल ठीक है। चना जो है ग्राम, आप जानते हैं वो मध्य प्रदेश नहीं महाराष्ट्र है, महान चना है। नारियल आपका कर्नाटका, तमिलनाडु का ज्यादा है, फिर, फिर तमिलनाडु, फिर आपका केरला। प्लीज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। फिर से आपका कृषि डेटा आ गया है, क्रॉप और इंडिया का प्लेस, जूट, मक्का, चावल, गन्ना, सारे बड़े इंपॉर्टेंट कराए जा रहे हैं। test पेपर रट लो भाई।
तो इसको याद कर लेते हैं, चलो इसे गलत करो। हमारा जो है, याद रखना, जूट में उत्पादन की दृष्टि से बोल रहा है, ये भारत का पहला स्थान है। मक्का में हमारा छठा स्थान है, चावल में हमारा दूसरा स्थान है और गन्ना में हमारा दूसरा, चावल और गन्ना दोनों में ही दूसरा है। फोर्टी, सही विकल्प का चयन कीजिए, करेक्ट ऑप्शन। अभी आपसे ozone day, environment day, wetlands day, wild life day बता दो फटाफट से। तो पहला और दूसरा बिल्कुल ठीक है। देखो 16 सितंबर वर्ल्ड ओजोन डे होता है, बिल्कुल ठीक है। 5 जून बिल्कुल ठीक है। भाई 22 मई को वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे होता है और 22 अप्रैल को वर्ल्ड अर्थ डे होता है, वाइल्ड लाइफ नहीं होता। ये आपका सेकेंड फरवरी को होता है वेटलैंड्स डे, तो आसान क्वेश्चन है। वाइल्ड लाइफ डे 3 मार्च को होता है और आप आपका सेकेंड अप्रैल को हो गया अर्थ डे, ये रहा। आप मुझे बताइए बायोडाइवर्सिटी वर्ड किसने कॉइन किया था? ये आपका स्टेटिक एनवायरनमेंट का क्वेश्चन है, थोड़ा रिवाइज कर लीजिए। 41 भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021, ये आपका India state of the forest report 2021 है। ये आपसे कार्बन स्टॉक का हाईएस्ट रिजर्व पूछ रहा है, फिर आपका हाईएस्ट बैम्बू बियरिंग बांस आच्छादित क्षेत्रफल पूछ रहा है, फिर पूछ रहा है सबसे ज्यादा मैनग्रोव कवर किसमें है, इंक्रीज और डिक्रीज किसमें है। तो 41 का डी हो जाएगा ठीक। अब प्लीज देखिए, बहुत ध्यान से सुनिएगा। Carbon stock, carbon stock, carbon stock, top three states. पहले है अरुणाचल प्रदेश, फिर है मध्य प्रदेश, याद रहेगा, और फिर है छत्तीसगढ़। किसका रटा है हमने ये? Carbon stock, carbon stock. Bamboo bearing में टॉप मोस्ट है एमपी, फिर है आपका एपी, अरुणाचल प्रदेश है एपी का मतलब, और फिर है आपका महाराष्ट्र। बैम्बू, बैम्बू सबसे ज्यादा इंक्रीज कहाँ हुआ है मैनग्रोव कवर का? हुआ है उड़ीसा में, फिर हुआ है महाराष्ट्र में, ये एक पन्ने पे ना वो बना लो छोटे छोटे नोट, और फिर हुआ है कर्नाटका में। और डिक्रीज आपका सबसे ज्यादा हुआ है सिर्फ एक ही जगह हुआ है, गुजरात में। 42 फिर से भारत वन स्थिति रिपोर्ट आ गई है आपकी। अब ये बोल रहा है श्रब्स, झाड़ियों में पहला किसका है? आंध्र प्रदेश का। सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर कहाँ पे इंक्रीज हुआ है? एमपी में। मध्य प्रदेश का, महाराष्ट्र का रैंक पहला है in terms of tree cover, वृक्ष आवरण में, और वेस्ट बंगाल का पहला है मैनग्रोव आवरण में, that is your mangrove cover. तो इनकरेक्ट आपका इसमें बी हो जाएगा। देखिए अब आप आंध्र प्रदेश में रैंक पहला है श्रब्स में, बस इतना याद रखिए, कितना है क्या है छोड़ दीजिए। सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर कहाँ पे रिकॉर्ड हो किया गया है, प्लीज याद रखिए, प्लीज आंध्र प्रदेश में, मध्य प्रदेश नहीं है, आंध्र प्रदेश है, आंध्र।
और महाराष्ट्र का रैंक वन है, वेस्ट बंगाल का जो है आपका मैनग्रोव कवर में आ, ये है मैनग्रोव कवर में। और आप याद रखिएगा फॉरेस्ट कवर में तो कौन है? आंध्र प्रदेश। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछती महाराष्ट्र का रैंक फ़र्स्ट है in terms of area of tree cover sorry ठीक है, ट्री कवर में है आपका महाराष्ट्र का। एमपी का आपका किसमें है? First in terms of area of forest cover. और हाईएस्ट इंक्रीज कहाँ हुआ है? आंध्र प्रदेश में। देखो तीन बातें हैं, फिर से याद करते हैं चलो हम। श्रब्स झाड़ियों में तो आंध्र प्रदेश है, झाड़ियाँ बहुत सारी आंध्र प्रदेश में छोड़ दो। फॉरेस्ट कवर एफसी, एफसी करके याद करो, फॉरेस्ट कवर सबसे ज्यादा बढ़ा कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। बढ़ा कहाँ है कह रही हूँ। और सबसे ज्यादा कहाँ पे है फॉरेस्ट कवर? एमपी में है, ठीक है। सबसे ज्यादा ट्री कवर कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। बढ़ा नहीं कह रही हूँ, है महाराष्ट्र में। तो ट्री कवर में महाराष्ट्र और फॉरेस्ट कवर में एमपी याद रखो, और बढ़ा वाला जो है फॉरेस्ट कवर वो याद रखो आंध्र प्रदेश। 43 निम्नलिखित अधिनियमों को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें। Food safeties act, biological diversity, environment protection, ये तो बहुत आसान है। एनर्जी कंजर्वेशन बताओ, इसका आपका बी हो जाएगा। अब मैं आपको बता देती हूँ, फूड सेफ्टी आप ये जानते हैं 2006, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी 2002, गलत करने का स्कोप नहीं है, बच्चा बता देगा इसे, अजन्मा बच्चा 1986, एनर्जी कंजर्वेशन 2001, एनर्जी कंजर्वेशन के बाद बायोडाइवर्सिटी याद रखना। गलत विकल्प का चयन कीजिए, वही ईयर बताने आपको। हरित न्यायाधिकरण अधिनियम का नेशनल एनजीटी का 2010, वाटर पढ़ लीजिए बताइए, तो सी गलत हो जाएगा आपका। 2010 ठीक है, वाटर का प्रिवेंशन कंट्रोल वाला आपका 1974 ठीक है, और ये जो आपका कॉम्पेंसेशन एफॉरेस्टेशन फंड एक्ट है, कैंपा वाला जो है, ये आपका 2016 16 है, 12 नहीं 16 है, और एयर प्रिवेंशन एंड कंट्रोल 1981 है। और बस कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है इनको भी। Green peace, world wide fund for nature, United Nations environment programme और international union for conservation of nature, और ये इनके आपको हेडक्वार्टर लिख के दिए हुए हैं यहाँ पे। इसका आपका डी हो जाएगा। चलिए देख लीजिए, ग्रीन पीस है आपका 1971, world wild life fund for nature है 1961, साथ साथ ये भी देखते चलिए, यूनेप 1972 तो बहुत फेमस है, और आईयूसीएन 1948। 46 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। अब देखिए आ गए सारे मिशंस और कौन सी आपकी मिनिस्ट्री। मैंने लिस्टिंग वीडियो कराया था, आपको समझाई थी ये बात, या तो क्वेश्चन आएगा कि इनमें से कोई नहीं है, या फिर ये आएगा इसमें से कौन सी मिनिस्ट्री में है।
तो राष्ट्रीय national mission for sustainable habitat rural development ठीक है। National mission for green India environment forest ठीक है। एनहांस्ड एनर्जी वाला मिनिस्ट्री ऑफ पावर ठीक है। सोलर मिशन ठीक है, कोई भी गलत नहीं है इसमें से। 47 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट दी करेक्ट ऑप्शन। ये कह रहा है समुद्री संरक्षित क्षेत्र, मरीन प्रोटेक्टेड एरियाज और स्टेट्स और यूटी। तो इसमें काडालुंडी, वलिकुन्नू कम्युनिटी रिजर्व की बात की हुई है, Fudam sanctuary, Lothian island, Khijadiya sanctuary और गहिरमाथा सेंचुरी। तो, तो इसका आपका बी ठीक है, सेकंड, थर्ड और फोर्थ और फिफ्थ ठीक है। अभी काडालुंडी जो है ये आपका कहाँ पे है कम्युनिटी रिजर्व? ये तमिलनाडु में नहीं है, ये है केरला में। और ये ठीक है सारे, फुदम, दमन दीव, लोथियन वेस्ट बंगाल, खिजाड़िया और ये तो याद ही होंगे सबको। आगे आपका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में गैंडा परियोजना, थामिन मृग परियोजना, बाघ परियोजना, लाल पांडा परियोजना है। तो सवाल इस बार बहुत उम्मीद है इस पे आएगा। सी है वैसे तो इसका आंसर, ये तो पता होगा आपको। प्रोजेक्ट राइनोसेरोस आप जानते हैं 1987, थामिन डियर वाला है 1977, प्रोजेक्ट टाइगर आप जानते हैं इसके 50 साल पूरे हो गए, 1973 का है ये, तो बड़ा इंपॉर्टेंट चल रहा है। पांडा है 1996 का। 49 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। 12 अक्टूबर 2022 को तमिलनाडु सरकार द्वारा लुप्त प्राय हो रही प्रजाति स्लेंडर लॉरिस, वेरी इंपॉर्टेंट, पहली सेंचुरी बनाई है स्लेंडर लॉरिस के लिए तमिलनाडु में। और अक्टूबर 2022 में मध्य प्रदेश वाइल्ड लाइफ बोर्ड ने नया टाइगर रिजर्व बनाया दुर्गावती। लिस्टिंग वीडियो में दिया हुआ है ये मैंने अलग से, कोई गलत नहीं है इसमें। कुछ फैक्ट्स लिस्टिंग वीडियो के आ रहे हैं, डायरेक्ट लिस्टिंग वीडियो जरूर रिवाइज करके जाना। लिस्टिंग वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट हर सब्जेक्ट की, और अब तो वीडियो की स्पीड बढ़ा के देखना स्टार्ट कर दो। पचासवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। एक नया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना है बॉर्डर एरियाज में पेंच टाइगर रिजर्व को इंक्लूड करते हुए, जिसका नाम है करमाझरी सेंचुरी। और तमिलनाडु सरकार ने क्या करा है, राज्य के सत्रहवें कावेरी दक्षिण वन्य जीव अभ्यारण्य को स्थापित किया है। और हाल ही में जम्मू कश्मीर देश का पहला नाइट स्काई सेंचुरी स्टैब्लिश हुआ है। फिफ्टी का आंसर बताओ। सी हो जाएगा। क्यों गलत है सी? पहले तो ये दोनों देख लो, ठीक है बिल्कुल। कर्माझरी कहाँ पे पूछ लेगा, कावेरी साउथ कहाँ पे पूछ लेगा। अरे भाई नाइट स्काई कितनी बार आ गया, लद्दाख हानले, लद्दाख हानले, आया नहीं आया? हानले लद्दाख। शगुन का सवाल है इक्यावनवा, 2011 की प्रशासनिक सांख्यिकी के संबंध में सही विकल्प का चयन कीजिए। एडमिनिस्ट्रेटिव स्टैटिस्टिक्स पूछ रहा है 2011 की। कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, कितने वैधानिक नगर हैं, कितने सेंसस टाउन हैं, कितने विलेजेस हैं। ये सर कराते हैं ना जो वीडियोस के एंड बिल्कुल शुरुआत में पॉइंट्स देते हैं।
तो बी ठीक है, सेकंड, थर्ड और फोर्थ देख लीजिए प्लीज एक बार। स्टैट्यूटरी टाउन्स कितने हैं? 4041, 3892 है सेंसस टाउन्स और 61, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका। और डिस्ट्रिक्ट कितनी है? 640 है डिस्ट्रिक्ट। स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2022 आना ही आना है। क्या कह रहा है? 1 लाख से जो ज्यादा की पॉपुलेशन वाले हैं उसमें इंदौर और एमपी को क्लीनेस्ट सिटी का मिला है, और सेकंड क्लीनेस्ट सिटी 1 लाख से ज्यादा में सूरत गुजरात को मिला है। फिर आपका 1 लाख से कम में पंचगनी महाराष्ट्र को मिला है क्लीनेस्ट सिटी, सबसे स्वच्छ शहर। और फिर, अ, सेकंड क्लीनेस्ट सिटी कराड़ महाराष्ट्र को मिला है। तो टॉप दो तो आपको याद रखने ही रखने हैं। तो इनकरेक्ट आपका यही है इसमें से। अब मैं आपको बता रही हूँ धीरे से सुनना, धीरे से मतलब आराम से दिमाग ला के सुनना। देखो याद रखना, 1 लाख से ज्यादा में इंदौर है टॉप पे, इंदौर गुजरात, इंदौर गुजरात, इंदौर सूरत, इंदौर सूरत, ऐसे याद कर लो। फिर आपका जो थर्ड है वो नवी मुंबई है, इंदौर सूरत नवी मुंबई। पंचगनी 1 लाख से कम में पहला पंचगनी, फिर पतन, फिर कराड़, पंचगनी पतन कराड़, पंचगनी पतन कराड़ 1 लाख से कम में, इंदौर सूरत नवी मुंबई 1 लाख से ज्यादा में, ऐसे याद कर लो। गलत पूछ रहा है ये। स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड में यूपी को सेवेंथ मिली है टोटल पोजीशन ओवरऑल, और इसमें त्रिपु-, तिरुपति को बेस्ट सिटी अवार्ड मिला है सफाई मित्र सुरक्षा कैटेगरी में, तिरुपति को। दियोलाली को मिला है क्लीनेस्ट कंटोनमेंट बोर्ड, कैंट जो है सबसे क्लीन, और 13 अवार्ड मिले हैं uttar pradesh को। व्हाट अ ब्यूटीफुल क्वेश्चन, बताइए जरा इनकरेक्ट। भैया यही गलत नहीं करके आना है। यूपी को 7वीं रैंक नहीं मिली है, कौन सी मिली है? दसवीं, tenth, tenth UP, tenth UP, tenth UP और 13 अवार्ड, 13 अवार्ड, 13 अवार्ड। तिरुपति है बेस्ट सिटी सफाई मित्रा में, और क्लीनेस्ट कंटोनमेंट है देवलाली। 54 जनगणना 2011 गलत बताना है uttar pradesh का, आप बहुत बार बता चुके हैं आपको। कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसमें सबसे कम साक्षरता दर है? श्रावस्ती। कौन सा है जिसमें हाईएस्ट है? गौतम बुद्ध नगर। और लिटरेसी कितना है ये पूछ रहा है। अभी एंड वाले सवालों में बहुत ही क्रिस्प चीजें हम इंक्लूड कर रहे हैं, कोई गलत नहीं है। याद रखना हमारे यूपी में सबसे कम पढ़े लिखे लोग कहाँ पे मिलेंगे आपको? श्रावस्ती में। सबसे हाई फाई लोग कहाँ मिलेंगे? गौतम बुद्ध नगर में। ऐसे याद कर लो। अब यहाँ मेरे पीछे मत पड़ जाना कि आप पढ़े लिखे अनपढ़ों को हाई फाई नहीं बता रही हैं। टोटल लिटरेसी बिल्कुल रट लो, 67.7%। मार्क बना लो, छोटे छोटे से जो वो स्ट्रिप्स ही नहीं आती हैं स्टिक ऑन, वो ले लो और उससे पूरा सामने अपने लिख लो। 55 जनगणना 2011, इससे इनकरेक्ट पूछ रहा है ये। अब हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी कहाँ पे है? गाजियाबाद में। सबसे कम कहाँ पे है? ललितपुर में। डेकेडल पॉपुलेशन ग्रोथ रेट सबसे कहाँ पे ज्यादा हुई है? गौतम बुद्ध नगर में। और सबसे कम कहाँ हुई है? बागपत में। बता दो आप फटाफट से।
तो इसका डी गलत है। अब देख लो, सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी क्या है? गाजियाबाद में, बहुत पिचा पिचा इलाका है, ऐसे याद कर लो। लोएस्ट का है ललितपुर में, बहुत खुला खुला रहते हैं यहाँ पे लोग। और highest decadal population growth rate कहाँ पे हुआ है? गौतम बुद्ध नगर। सबसे कम कहाँ पे हुआ है? ये बागपत में नहीं हुआ है, this has been recorded in Kanpur Nagar. 56 फिर से 2011 की जनगणना आ गई है, इनकरेक्ट पूछ रहा है। कंट्री का हाईएस्ट लिटरेसी रेट कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? सबसे ज्यादा साक्षरता दर, साक्षरता दर ये है आपका सरचिप डिस्ट्रिक्ट में अरुणाचल प्रदेश के। सबसे कम कहाँ पे है? अलीराजपुर एमपी में। और कहीं पे कोई भी स्केड्यूल्ड कास्ट नहीं रहते हैं। कहाँ पे स्केड्यूल्ड कास्ट, एसटी नहीं पूछ रहा है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप। तो इनकरेक्ट कौन सा है? पहला गलत है। देखो सरचिप ठीक है, सरचिप मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, सरचिप आपका मिजोरम में है, मिजोरम। लोएस्ट लिटरेसी कहाँ पे है? अलीराजपुर ठीक है, और ये, ये इंपॉर्टेंट है। देख रहे हो क्वेश्चन, क्या लाजवाब क्वेश्चन है, वाह। 2011 की जनगणना, इसमें आपको इनकरेक्ट बताना है। सबसे कम आबादी, लीस्ट पॉपुलेटेड state पूछ रहा है, सिक्किम। यूटी सबसे कम पॉपुलेशन वाला लक्षद्वीप, और सबसे कम सेक्स रेशियो कहाँ पे है? दमन एंड दीव में, दमन में मतलब दमन एंड दीव का जो दमन है। और लीस्ट अर्बन पॉपुलेशन कहाँ पे? त्रिपुरा में। तो ये गलत है आपका। अब देख लो भैया, सबसे इंपॉर्टेंट है, सिक्किम सबसे कम पॉपुलेटेड state है, और सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड कौन सा है? हमारा अपना प्यारा प्रदेश। यूनियन टेरिटरी की बात करें, लक्षद्वीप सबसे कम है, दमन एंड दीव का सबसे कम है, और हाईएस्ट अर्बन पॉपुलेशन कहाँ की है? हाईएस्ट, अभी लीस्ट नहीं बता रही हूँ, महाराष्ट्र की। और लीस्ट अर्बन पॉपुलेशन त्रिपुरा की नहीं है, सिक्किम की है। 58, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। अभी बोल रहा है सबसे दक्षिणी जिला यूपी का बलिया, सबसे वेस्ट उत्तरी पश्चिमी सॉरी शामली, और सबसे ज्यादा उत्तरी सहारनपुर। चारों बता दूंगी इसमें मैं आपको, पहला दूसरा ठीक है। अब सुन लो मेरी बात, सबसे नॉर्थ सहारनपुर, सबसे ईस्ट बलिया, सबसे south Son, Sonbhadra, south Sonbhadra, west Shamli. ठीक है, तो ये मैंने आपको बता दिया है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट।
59 सही विकल्प का चयन कीजिए, करेक्ट ऑप्शन पूछ रहा है। जनजातियां और कहाँ पे हैं? चेरो, पटारी, बैगा, सहारिया। तो सी ठीक है, फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ। तो देख लो एक बार, चेरो सोनभद्र वाराणसी, पतारी सोनभद्र, बैगा है आपकी, अ, सोनभद्र में, तो ये सेम सोनभद्र। और सहरिया कहाँ की है? ललितपुर की। और सोनभद्र की एक और है अगारिया। सही विकल्प का चयन कीजिए, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। ये कह रहा है थारू जनजाति जो है किरात राजवंश की है, और सुबह का जो नाश्ता है इनका वो कहलाता है कलेवा, और दोपहर को खाने को बोलते हैं मिझनी, लंच को मिझनी, ब्रेकफास्ट को कलेवा। अच्छा, जो बुक्सा ट्राइब है वो हिंदी बोलती है, हिंदी स्क्रिप्ट है उनकी देवनागरी, और बुक्सा जो है 25 दिसंबर को त्योहार के तौर, तौर पे सेलिब्रेट करते हैं, और इनका एक, अ, मदिरा का सेवन करते हैं, जाड़, जाड़ बोलते हैं जिसको। तो सही बात है, गलत है ये? ए ठीक है। दूसरा क्यों गलत हुआ? थारू याद रखना कीरत डायनेस्टी का है थारू। इनके ब्रेकफास्ट को कहते हैं कलेवा, लंच को कहते हैं मिझनी, और शाम के खाने को कहते हैं बेरी। और ये लोग पीते हैं एक जाड़, जाड़ ये लोग पीते हैं। और दिवाली को ये लोग शोक का उत्सव मनाते हैं। और बुक्सा की हिंदी स्क्रिप्ट है, ठीक है, और 25 दिसंबर इनका फेस्टिवल है, ठीक है। तो ये जो यहाँ से यहाँ तक की लाइन है ये ऊपर जाएगी। और एक इनका खाना शाम का है बेरी। 61 सही विकल्प का चयन कीजिए। क्लासिकल डांस और उनका राज्य, कुचिपुड़ी, भरतनाट्यम, सतरिया और मोहिनीअट्टम। बता दो फटाफट से, आसान है तो। तो इसका बी हो जाएगा आंसर, फर्स्ट और सेकंड देख लो भैया। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, भरतनाट्यम तमिलनाडु का है, सतरिया आसाम का है, और कथकली है केरला का एक्चुअली, और मोहिनीअट्टम आपका केरला का है, ठीक है। सहायक नदियां और नदियां पूछ रहा है, किसकी क्या है? सिंधु की कौन कौन सी है, इंदस की, गंगा की बताइए, यमुना की बताइए, और ब्रह्मपुत्र की बनाइए, ठीक है सारी। इंडस की रवि ब्यास, कोसी घाघरा गंगा की, हिंडन कैन यमुना की, मानस तीस्ता ब्रह्मपुत्र की। सही विकल्प का चयन कीजिए, select the correct option. Zinc और बेरियम बोरोसिलिकेट को मिला के जेना कांच बनता है। जेना कांच पूछ रहा है क्या क्या बना के बनता है। क्राउन ग्लास किसको बना के बनता है? सिलिका, पोटेशियम ऑक्साइड और बेरियम ऑक्साइड। इसमें हिंदी इंग्लिश का कुछ नहीं है चक्कर। पायरेक्स बनता है बेरियम सिलिकेट और सोडियम सिलिकेट को बना मिला के, ठीक है सारे। तो अब क्या क्या पढ़े आपने? एक तो जेना ग्लास पे सवाल आया तो गलत नहीं होना चाहिए। जिंक बेरियम बोरोसिलिकेट, क्राउन आपका सिलिका पोटेशियम ऑक्साइड ये, और पायरेक्स है barium silicate plus sodium silicate. सही विकल्प का चयन कीजिए, कंट्री और उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है, बताइए जरा देख के।
फर्स्ट और फोर्थ। भूटान की क्या है? जोंखा, डी साइलेंट है इसमें। और कंबोडिया की क्या है? खाइमर। मालदीव्स की क्या है? दिवेही। श्रीलंका की तो सिन्हाला है ही। गलत विकल्प, इनकरेक्ट ऑप्शन। डिस्क खोज और खोजकर्ता, डिस्कवरीज और discoverer, proton, helium, ozone, insulin. भैया कार्ल लैंडस्टीनर, इन्होंने ब्लड ग्रुप नहीं किया था इन्वेंट, है डिस्कवर मतलब। ओजोन किसने किया था? Christian Schonbein. Proton Ernest Rutherford, helium का जूल्स जैनसन, ओजोन का है क्रिश्चियन स्कॉनबियन, और इंसुलिन के हैं सर फ्रेडरिक बैंटिंग और ब्लड ग्रुप के हैं कार्ल लैंडस्टीनर। ठीक है, कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील नहीं है, फैट सॉल्यूबल नहीं है? Phytonadione, calciferol, ascorbic acid, tocopherol. तो इसका सी हो जाएगा। आप जानते हैं बहुत अच्छे से, फैट सॉल्यूबल हैं आपके के, डी और ई। ये है आपका के फाइटोकोनोडियन, और ये है आपका डी एस्कॉर्बिक, और ये आपका सी विटामिन सी, और विटामिन ई होता है आपका टोकोफेरॉल। तो ये आपका नहीं है। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए, select the correct option. Borax, borax का उपयोग कपड़े धोने के डिटर्जेंट में किया जाता है, बोरॉक्स, और जर्मन सिल्वर इलेक्ट्रोप्लेटिंग में, और सोल्डर मेटल तारों को जोड़ने में। क्या गलत है इसमें? कुछ भी नहीं। Thirty eight, sixty eight, sorry. निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। दर्रे पूछ रहा है, इमिसला लद्दाख को, लद्दाख में इंडिया तिब्बत में, चांगला लद्दाख को तिब्बत से, शिपीकिला हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से, और माना अरुणाचल प्रदेश को भूटान से। तो पहला, दूसरा और तीसरा ठीक है बिल्कुल। इमिसला याद रखना कहाँ पे है, लद्दाख में है। चांगला याद रखना, शिपिकिला याद रखना, माना पास, माना पास तो कैसे यार, उत्तराखंड में है, अरुणाचल प्रदेश में कहाँ से चला गया ये, ठीक है। और उत्तराखंड को तिब्बत से एक और पास कनेक्ट करता है नीति पास, और ये जो अरुणाचल प्रदेश में है पास, इसका क्या नाम है, बॉमडीला। 69 निम्नलिखित पहाड़ियों को उत्तर से दक्षिण की ओर व्यवस्थित करें, नॉर्थ से साउथ। बताओ देख के, इसका सी हो जाएगा आंसर। पालकोंडा, जावडी और शेवरॉय और पालनी, याद रखना P J S P, Palkonda, Javadi, Shevaroy, Palani. Map में मार्क करो जिसने नहीं कर रखा ना, उम्मीद मत करना मैप का क्वेश्चन ठीक हो जाएगा। 70 निम्नलिखित में से किस संशोधन अधिनियम के अंतर्गत राष्ट्र पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया था? नेशनल कमीशन ऑफ बीसीज को, बैकवर्ड क्लासेस को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस कौन से अमेंडमेंट से मिला था? रट लो इसको, ये सवाल आने की बहुत संभावना है। Hundred and second two thousand eighteen, hundred and second two thousand eighteen, hundred and second two thousand eighteen. Seventy one सही विकल्प का चयन कर दो जरा।
रेटिनॉल पैरेस्थीसिया होता है इसकी कमी की वजह से, थायमीन से नाइट ब्लाइंडनेस, नाइसिन से बेरी बेरी और पैंथोनिक, पैंटोथेनिक एसिड से पेलेग्रा। सारे गलत दे रखे हैं। रेटिनॉल कौन सा विटामिन है? विटामिन ए, इसकी कमी से क्या होता है? नाइट ब्लाइंडनेस होती है, रतौंधी जिसे कहते हैं। थायमीन कौन सा है? बी वन, इसकी कमी से क्या होता है? Beri beri, B one beri beri. Niacin कौन सा है? B three, pellagra three, three pellagra, ऐसे याद कर लो। और ये आपका बी फाइव है, इससे होता है आपका पैरेस्थीसिया, फाइव थीसिया, फाइव थीसिया, ऐसे याद कर लो। 72, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। अब ये बोल रहा है प्रोटोजोआ से होने वाले रोग, पोलियो और स्लीपिंग सिकनेस, फिर वायरस से डिसेंट्री और चिकनगुनिया, चिकनगुनिया और बैक्टीरिया से कॉलेरा और निमोनिया। सी ठीक है बिल्कुल। अब प्रोटोजोआ से होता है डिसेंट्रिया, मलेरिया और, अ, स्लीपिंग सिकनेस। अब बताओ पोलियो और स्ली-, क्या बोलते हैं, पोलियो, डेंगू, चिकनगुनिया किससे होता है? वायरस से होता है। और बैक्टीरिया से होता है कॉलेरा और, अ, निमोनिया। काफी आते हैं सवाल ऐसे। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए, select the correct option. S N Mukherjee संविधान सभा में संविधान के मुख्य प्रारूपकार थे। एस एन मुखर्जी कौन थे? Chief draftsman. प्रेम बिहारी नारायण रायजादा कौन थे? कैलीग्राफर, सुलेखक। और हिंदी वर्जन जो था उसकी कैलीग्राफी किसने की थी? वसंत कृष्ण वैद्य ने। ठीक है, ये सारे याद रखना, एस एन मुखर्जी, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा और आपके वसंत कृष्ण वैद्य। 74 सही विकल्प का चयन कीजिए, select the correct option. Parts पूछ रहा है, पार्ट 2, पार्ट 8, 9 बी और पार्ट आपका 17। तो डी ठीक है, सेकंड, थर्ड और फोर्थ ठीक है। अब सुनो, पार्ट 2 में क्या दिया हुआ है? सिटीजनशिप दिया हुआ है भाई। पार्ट 8 में क्या दिया हुआ है? यूटीज दिया हुआ है। पार्ट 9 बी में क्या दिया हुआ है? कोऑपरेटिव सोसाइटीज दिया हुआ है, ठीक है। पार्ट 17 में क्या दिया हुआ है आपका? ऑफिशियल लैंग्वेज दिया हुआ है, it's absolutely correct. Fundamental duties किसमें दिया हुआ है? जो नहीं बता पाएगा ना। 75 ये क्या कह रहा है? सही विकल्प का चयन कीजिए आप। अब ये देखिए, अब ये देखिए लेंथ आ गई, थोड़ा डिफिकल्ट करने के लिए test में दे दिया गया, लेकिन ऐसा सवाल शायद नहीं आएगा, तो थोड़ा सा अंदाजन आप कर सकते हैं। क-, करेक्ट पूछ रहा है ये, देखिए सारे ही ठीक दिए हुए हैं इसमें, तो याद रखिएगा। भूटान का देखिए छह, छह सौ निन्यानवे, एक आध याद रख लो कोई, इन सब में देखो चाइना का सबसे ज्यादा है, नेपाल का 1751 है, म्यांमार का 1643 है। ये इंडिया से बॉर्डर की बात हो रही है, ठीक है। ये कैसे क्वेश्चन पूछ लिए, घबरा मत जाना। 76 निम्नलिखित पर्वत चोटियों को पूर्व से पश्चिम दिशा में व्यवस्थित करें। ऐसे क्वेश्चन, ये test अटेम्प्ट करो, छोड़ दो इस क्वेश्चन को, एक क्वेश्चन से थोड़ा सिलेक्शन रुक जाएगा तुम्हारा, अगर नहीं आता है तो। वैसे तो अब तो आएगा ना, ईस्ट टू वेस्ट आपको पीक्स अरेंज करनी है, कर दो फटाफट से। इसका आंसर आपका बी हो जाएगा, पारसनाथ, नीमगिरी, धूपगढ़ और कालसुबाई, ठीक है। मैप पे मार्क करोगे तो समझ आएगा क्या है ये। 77 कौन सी नदी आयताकार अपवाह प्रतिरूप, कौन सा रेक्टेंगुलर ड्रेनेज पैटर्न follow करती? गोदावरी, कावेरी, कृष्णा या इसमें से कोई नहीं।
कोई नहीं करती इसमें से। देखो ये सारी जो नदियां हैं ना, ये पैरेलल समानांतर अपवाह है इनका, गोदावरी का, फिर तुम्हारा कावेरी का, कृष्णा का, तुंगभद्र का, सबका। रेक्टेंगुलर जो ड्रेनेज है ना, ये बहुत कम नदियां करती हैं, लेकिन रेक्टेंगुलर ड्रेनेज का अगर मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल बताऊं तो वो होगी आपकी चंबल नदी। 78 भारत में आठ राज्यों से होकर गुजरने वाली कर्क रेखा, मित्र पर कम गमछा झार। अब ये पूछ रहा है आपसे कहां से कौन सा निकलती है, गुजरात में किससे निकलती है, ये पूछ रहा है ये। 78 का आंसर हो जाएगा डी। अब देखो राजस्थान से निकलती तो है, आपको पता है, मैं बता देती हूँ, गुजरात में निकलती है जसदान से, छत्तीसगढ़ में निकलती है सुनहाट से, मैं सारे बता देती हूँ आपको, चलो। गुजरात जसदान, राजस्थान में निकलती है कलिंजर से, उदयपुर से नहीं। फिर आपका मध्य प्रदेश में निकलती है शाजापुर से, छत्तीसगढ़ में सोनहट से, झारखंड में लोहरदर्ग से, वेस्ट बंगाल में कृष्णानगर से, त्रिपुरा में उदयपुर से, उदयपुर त्रिपुरा में है, और मिजोरम में चंफाई से। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। अभी आपसे कुछ हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स दिए हुए हैं, जल विद्युत संयंत्र, उनका स्टेट्स पूछ रहा है। ना, नाथपा झाकड़ी, ओंकारेश्वर, श्रीशैलम, इडुक्की। सी हो जाएगा। कहाँ है भाई श्रीशैलम? हम्म? श्रीशैलम है आपका महबूबनगर डिस्ट्रिक्ट तेलंगाना में, कर्नूल डिस्ट्रिक्ट पड़ता है आंध्र प्रदेश का। ओमकारेश्वर है आपका एमपी में, ठीक है। नप्ता जकरी हिमाचल प्रदेश, ठीक है। इडुक्की केरला में है। एक है रंगीत करके होता है, एक रंगीत सिक्किम में है। और मचकुंड कहाँ पे है? मचकुंड बता सकता है कोई? आंध्र प्रदेश और उड़ीसा, ये जो दिया हुआ है ना, उसमें है मचकुंड। अस्सी। नीचे राज्य में एक जोड़ी दी गई है, राज्यों की इस जोड़ी के संबंध में सही विकल्प चुने। मतलब गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, तो इसमें क्या पड़ता है इसमें से? सतपुड़ा, विंध्या, ईस्टर्न, अरावली, बता दो। सतपुड़ा पड़ता है इनमें। अच्छा, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। विंध्या कहाँ कहाँ पड़ता है? गुजरात, एमपी और यूपी में। ईस्टर्न घाट्स तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल में। वेस्टर्न घाट्स कहाँ पड़ता है? तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, गोवा, महाराष्ट्र। सारे बता दिए, अब बता और क्या करूं मैं, ठीक है। अरावली नहीं बताया शायद, अरावली है आपका गुजरात, राजस्थान, हरियाणा। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। ये आपसे बांध पूछ रहा है, डैम्स और river. Oroville dam, Aswan dam, Kariba dam, Hoover dam. तो ये आपका गलत है। हूवर डैम यूएसए का है, या याद एक बात ये रखिएगा, हूवर डैम यूएसए का है and it is on Colorado river, ठीक है। Kariba, Zambia, Zambezi, Egypt, Aswan, Nile, Oroville US, Feather river. और रशिया में है एक डैम जिसका नाम है नूरेक डैम, नूरेक जो वक्ष नदी पे पड़ता है, वक्ष नदी पे नूरेक डैम पड़ता है।
गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन, फ़सलें और उनके मूल स्थान। तो टबेको कहाँ से आया? तंबाकू, मूंगफली, शुगर केन, मेज, तो बता सकते हैं आप, आसान क्वेश्चन है। तंबाकू नहीं आया पोर्चुगल से, तंबाकू है नेटिव प्लांट अमेरिका का, अमेरिका से आया है ये। और ग्राउंडनट कहाँ से आया है? ब्राजील से। शुगर केन हमारा खुद का है। पोर्चुगल से आए थे टमाटर और आलू। मेज आपका अमेरिका का है, आपको ध्यान रखना चाहिए। और बस ये इंपॉर्टेंट है। 83 सही विकल्प का चयन कीजिए। लाइंस दी में कुछ मैकमोहन, ड्यूरांड लाइन, रेडक्लिफ और फोर्टी नाइन्थ पैरेलल। बी ठीक है बिल्कुल, देख लीजिए प्लीज। मैकमोहन लाइन इंडिया और चाइना के बीच में है। ड्यूरांड लाइन पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में है, ये दोनों आपस में इंटरचेंज हैं। और रेडक्लिफ इंडिया पाकिस्तान ठीक है, forty ninth parallel United States and Canada. गलत विकल्प का चयन कीजिए, इनकरेक्ट ऑप्शन पूछ रहा है। राज्य केंद्र शासित प्रदेश और हॉट स्प्रिंग्स, ठीक है, लद चुमाथांग, अखारा बाजार, टाटा पानी, चावल पानी। तो इनकरेक्ट उड़ीसा का हो जाएगा। तो चुमाथांग कहाँ है? लद्दाख में है। अखरा बाजार हिमाचल प्रदेश में है। ताता पानी जम्मू कश्मीर में है। और चावल पानी कहाँ पे है? इट इज इन एमपी, ठीक है। और हरियाणा का है एक सोहना करके, S O H N A, Haryana का है ये। और बस यही वाले इंपॉर्टेंट है, बाकी लिस्टिंग में दिए हुए हैं सारे, देख लेना एक बार। 85 सही विकल्प का चयन कीजिए। अब कुछ स्थानीय गर्म हवाएँ हैं, लोकल वार्म विंड्स और उनके रीजन्स, खामसिन, सैंटाना, ब्रिकफिल्डर, डॉक्टर विंड। 85 का सी ठीक है, आप देख लीजिए आप प्लीज। खमसिन आप जानते हैं ये इजिप्ट की है, कहाँ से ये यहाँ आएगी? This is from Egypt. Santa Ana है आपकी, कहाँ की है सैंटाना? कैलिफोर्निया, यूएसए। नाम ही ऐसा इंग्लिश है, सहारा की कहाँ से होगी। ब्रिक फिल्डर कहाँ की है? ब्रिक फिल्डर है ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट की। डॉक्टर विंड आपकी है गिनिया कोस्ट की, ठीक है। और वेस्ट अफ्रीका की आपकी एक है बर्ग, B E R G. 86 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। अब ये कुछ नहरें हैं और किस किस के बीच में हैं, Panama, Suez, Suez canal, Kiel canal. तो ये आपका डी गलत है। देखिए पनामा आप जानते हैं किस किस के बीच में है, कैरिबियन सी और पैसिफिक ओशन। प्लीज मार्क कर लीजिए मैप पे। स्विज तो किसी का गलत होगा ही नहीं है, ठीक है बिल्कुल। सू कैनाल आपका लेक सुपीरियर और ह्यूरॉन होम्स करके मैंने आपको बताया था ना, ग्रेट लेक्स। कील कैनाल है आपका नॉर्थ सी और बाल्टिक सी के बीच में, याद रखिएगा। और लेक एरी और लेक ऑन्टेरियो के बीच में पड़ता है वेलैंड कैनाल, ये हम आपको करा चुके हैं, W E L L A N D, ये है इसका सही आंसर। और कील कैनाल किस किस के बीच में पड़ता है? नॉर्थ सी और बाल्टिक सी।
क्षेत्रफल के आधार पे आपको इन द्वीपों को, आइलैंड्स को जो है अवरोही, आरोही क्रम में, असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। न्यू गिनिया, बोर्नियो, सुमात्रा, होन्शू। तो ये थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है, आंसर इसका डी है। तो देखिए इसमें सब बहुत सारे वर्ग किलोमीटर आपको याद करने पड़ेंगे, तो पर इसमें से अगर मैं आपको बताऊं सबसे बड़ा जो है तो न्यू गिनिया काफी बड़ा है, ठीक है, सबसे बड़ा न्यू गिनिया ही है आप समझिए, फिर बोर्नियो है, फिर मेडागास्कर है, फिर सुमात्रा है, फिर होन्शू है। तो एक बार याद कर लीजिएगा कि होन्शू काफी छोटा है अगर आए कभी ऑप्शन में तो। 88, अ, सही विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। ये नदियां पूछ रहा है और उनके बारे में कुछ बातें हैं। मिसिसिपी मिसौरी नदी जो है, it forms the fourth largest river river system in the world, विश्व का चौथा सबसे बड़ा नदी तंत्र बनाती है। कॉन्गो जो है इक्वेटर से विषुवत रेखा को दो बार काटती है। जायरे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन को क्रॉस करती है दो बार, और माही जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को क्रॉस करती है इंडिया में। तो इसका सी ठीक है, फर्स्ट सेकंड और फोर्थ ठीक है, ठीक है, मिसिसिपी ठीक है ये एकदम, कॉन्गो इक्वेटर वाली है, और जायरे आपकी जो जायरे नदी है, प्लीज याद रखिएगा, ये भी, ये कॉन्गो या जायरे एक ही नदी है ये एक्चुअली, और जो नदी कैप्रिकॉन को दो बार काटती है that is Limpopo river, L I M Popo, और माही याद रखिएगा कैंसर वाली को दो बार काटती है। तो कॉन्गो और जायरे एक ही नदी है, तो कॉन्गो कही है जायरे कही है। स्थलरुद्ध देश का चयन करना आपको, लैंडलॉक्ड कंट्रीज का बहुत सारे हैं, भूटान, लाओस, म्यांमार, नेपाल, बस थोड़ा सा लगाइए अंदाजा, देखते हैं। एशिया में पूछ रहा है, एशिया में ऐसी बारह कंट्री हैं जो लैंडलॉक्ड हैं। सी हो जाएगा आंसर। तो ये आपकी है सी भूटान, फिर लाओस और म्यांमार कैसे स्थलरुद्ध हो सकता है, और नेपाल। एशिया की बता दूं मैं अगर आपको तो Afghanistan, Armenia, Azerbaijan, Bhutan, Laos, Kazakhstan. Kazakhstan दुनिया की सबसे बड़ी स्थलरुद्ध कंट्री है, और किर्गिस्तान, मंगोलिया, नेपाल, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान। 90 निम्नलिखित गैसों को इनके 25 डिग्री पर ध्वनि की गति के आधार पर अवरोही क्रम में आपको अरेंज करना है, डिसेंडिंग ऑर्डर में, on the basis of the speed of sound in at 25 degree. इनमें से कैसे निकलेगी स्पीड ऑफ साउंड 25 डिग्री पे? तो इसका आंसर तो डी है। देखिए अभी आपको याद करना पड़ेगा, 25 डिग्री पे सबसे ज्यादा जो होती है वो सल्फर डाइऑक्साइड में होती है, फिर होती है आपकी नाइन्टी का आपका, हाँ, सल्फर डाइऑक्साइड में, नहीं नहीं सबसे ज्यादा तो हाइड्रोजन में वन टू एट फोर के करीब होती है, फिर आपकी हीलियम में नाइन सिक्स फाइव, फिर ऑक्सीजन में होती है three one six metre per second की बात हो रही है, सल्फर डाइऑक्साइड में होती है आपकी टू वन थ्री। तो ये ठीक है, इस क्रम को याद कर लो आप, हाइड्रोजन में सबसे ज्यादा, फिर हीलियम, फिर ऑक्सीजन, फिर सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है।
चलिए नाइन्टी फ़र्स्ट देख लीजिए। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए। इनकरेक्ट ऑप्शन ये बोल रहा है चालक पदार्थों का ताप बढ़ाने पर उनकी प्रतिरोधकता बढ़ जाती है। मतलब अगर जो कंडक्टर मटेरियल्स हैं, if you increase the temperature the resistivity increases. अर्धचालक पदार्थों को ताप बढ़ाने पर उनकी प्रतिरोधकता कम हो जाती है। On increasing the temperature of semiconductor materials their resistivity decreases. और व्यतिकरण के कारण साबुन के बुलबुले रंगीन दिखाई देते हैं। सोप बबल्स जो होते हैं they appear colourful due to interference. Incorrect बता दीजिए जरा, कोई गलत नहीं है। तीनों इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, प्लीज एक बार ध्यान रखिएगा। इंटरफेरेंस, व्यतिकरण। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। कुछ कमिटीज दिए हुए हैं और उनके चेयरमैन, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो चेयरमैन थे कुछ मेजर कमिटीज के, संघीय संविधान समिति, यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी, प्रांतीय संविधान, प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन और प्रारूप, ड्राफ्टिंग और प्रक्रिया नियम। मतलब ड्राफ्टिंग कमेटी के देखिए जवाहरलाल नेहरू दे रखे हैं इन्होंने, तो बी ठीक है बिल्कुल। यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन के थे आपके पंडित नेहरू, सरदार पटेल ठीक है, जानते हैं आप, बी आर अंबेडकर थे। और रूल्स ऑफ प्रोसीजर के कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। ये बोल रहा है 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट था उसमें गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कहा गया और एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनाई गई चार मेंबर्स की, और फिर इसका अमेंडमेंट हुआ 1781 में, उसमें जितने भी रेसिडेंट्स थे कलकत्ता के उनको सुप्रीम कोर्ट के अंडर डायरेक्टली प्लेस कर दिया गया। बताइए कौन सा सही है? ठीक बातें हैं दोनों। ये वाला याद रखना, ये कम याद होता है, ये तो आसान था। 94 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। ये कह रहा है भारत की संचित निधि से, कौन सा, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से अगर आप पैसे निकाल रहे हैं, फंड्स निकाल रहे हैं, तो उसके लिए आपको सहमति किसकी लेनी है? पार्लियामेंट की स्वीकृति। लोक लेखा समिति द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत होती है, जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी रिपोर्ट बनाती है, that is presented to the president. संघीय बजट की तैयारी करने और उसे संसद में पेश करने के लिए वित्त मंत्रालय का आर्थिक कार्य विभाग उत्तरदायी है, department of economic affairs in ministry of finance. लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा की जाती है। चेयरमैन जो होते हैं पब्लिक अकाउंट कमेटी के, उनको स्पीकर अपॉइंट करते हैं, पूछ रहा है, इसमें से गलत बताना है। देखिए बी गलत है, प्रेसिडेंट का नहीं है यहाँ पे लेना देना। जो पब्लिक अकाउंट कमेटी की जो रिपोर्ट तैयार होती है ना, वो जाती है आपका लोकसभा के अध्यक्ष के पास, याद रखिएगा। स्पीकर जो होता है ना लोकसभा का, उसके पास जाती है। बाकी ठीक है पॉइंट्स। अब ये कुछ स्थानांतरित कृषि दी हुई है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन और कंट्री रीजन, बहुत बार आ चुका है। लदांग, कोनुको, मसौल, हुमा, जो इंपॉर्टेंट वाले हैं ये रिपीट करवा रहे हैं हम। तो इसका आपका इनकरेक्ट पूछा था इसने, सी गलत है। देखिए लदांग मलेशिया याद कीजिए प्लीज, और आपका कोनुकू जो है वेनेजुएला का है, मसौल जो है ना आपका ये मेक्सिको का नहीं है, ये आपका जायरे का है, कॉन्गो जायरे। अभी नदी देखी थी आपने ऊपर, हुमा इंडोनेशिया का है, मेक्सिको का तो बहुत ही फेमस है मिल्पा, 96 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। ये बोल रहा है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में वडोदरा गुजरात में सी ट्वेंटी टू नाइनटी फाइव परिवहन विमान निर्माण सुविधा की आधारशिला रखी है। एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है जो कंट्री की पहली होगी प्राइवेट सेक्टर की। और होम मिनिस्ट्री ने नोटिफाई किया है कि सिटीजनशिप दी जाएगी जो धार्मिक अल्प, अल्पसंख्यक हैं कहाँ के, बांग्लादेश और पाकिस्तान के, लेकिन दो डिस्ट्रिक्ट्स के, गुजरात आनंद और मेहसाना के डिस्ट्रिक्ट्स में जो अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान की माइनॉरिटीज रह रही हैं उनको। गलत बताओ, कोई गलत नहीं है। और ये जरा इंपॉर्टेंट है, इसको देख के जाना कौन से दो डिस्ट्रिक्ट्स में, आनंद और मेहसाना कहाँ के, गुजरात के। और ये सी टू नाइनटी फाइव क्या है याद रखना। नाइनटी सेवन निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। ये बोल रहा है भारतीय सेना ने हाल ही में अपना गो ग्रीन इनिशिएटिव लॉन्च किया है, ठीक है। इसमें क्या होगा, दिल्ली छावनी में विभिन्न स्थानों पर इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए 16 चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए जाएंगे। टाटा पावर के साथ ये इनका कॉन्ट्रैक्ट है, एमओयू है। भारत की रिन्यू पावर एक कंपनी है जिसने 8 अरब डॉलर के निवेश के साथ स्विज नहर आर्थिक क्षेत्र में एक हरित हाइड्रोजन संयंत्र, what is that, it is an hydrogen plant, green hydrogen plant स्थापित करेगा मिस्र सरकार के साथ। तो उसके ऊपर इन्होंने एक फ्रेमवर्क तैयार किया है, तो वो आपको बताना है कौन सा इसमें से आपका इनकरेक्ट है। तो कोई नहीं है, आप याद रखिएगा यहाँ पे आपको लगेगा इंडियन आर्मी का क्या काम होगा सोलह चार्जिंग स्टेशन बनाने में, लेकिन इंडियन आर्मी ही है इन्वॉल्व, गो ग्रीन याद रखिएगा। और रिन्यू पावर 98 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। ये कह रहा है डॉक्टर जी हेमा प्रभा, इनको क्या नियुक्त किया गया है, first woman director of ICAR sugar breeding institute. और वरुण कुमार बसा क्या बने हैं, नए चेयरमैन नेशनल मॉन्यूमेंट्स अथॉरिटी के। पहला सही है, दूसरा क्यों गलत है, ये वरुण कुमार बसा नहीं है, ही इज किशोर कुमार बसा। सही विकल्प का चयन कीजिए। एक तिब्बती आध्यात्मिक नेता दलाई लामा को हाल ही में गांधी मंडेला शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। तेलंगाना की एक सामाजिक कल्याण योजना लक्ष्मी भंडार सोशल वेलफेयर स्कीम है ये, इसको अवार्ड मिला है स्कॉच अवार्ड का। कैटेगरी क्या किसमें, विमेन और चाइल्ड डेवलपमेंट में। बताओ कौन सा आपका सही है, पहला सही है, क्यों, ये सब कुछ ठीक है इसमें। अच्छा ये तो देख ही लो आप, इंपॉर्टेंट है, गांधी मंडेला पीस प्राइज इस बार दलाई लामा को दिया गया है। ये जो लक्ष्मी भंडार है ये सोशल वेलफेयर स्कीम है, तेलंगाना की नहीं है ये, ये आपकी वेस्ट बंगाल की है। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। ये बोल रहा है हाल ही में एडवर्ड एम कैनेडी, इनको पॉस्ट्यूमसली मरणोपरांत क्या मिला है, friends of liberation war honour 2022। और आरफा खानून शेरवानी को क्या अवार्ड मिला है, कुलदीप नायर पत्रकारिता सम्मान 2022। इनकरेक्ट पूछा आपसे इसने।
कोई गलत नहीं है, दोनों नाम याद रखना है आपको, एडवर्ड एम कैनेडी और अरफा खानुम शेरवानी। 101 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। ये कह रहा है नीलाक्षी सिंह, इसको हाल ही में मिला है जेसीबी अवार्ड फॉर लिटरेचर 2022 का, और खालिद जावेद ने recently he has been honoured with first Setu Pandulipi Samman 2022। ये सारे बड़े इंपॉर्टेंट वाले आ रहे हैं, याद रखिएगा। तो अब आप दोनों गलत हैं और अब आप इनको पलटेंगे तो ये सही हो जाएंगे। खालिद जावेद को मिला है जेसीबी अवार्ड फॉर लिटरेचर, और कौन से नॉवल के लिए? फॉर his novel नामत खाना और the paradise of food, Namat Khana, ठीक है, N A M A T, Namat Khana किसको मिला है? खालिद जावेद को। नीलाक्षी सिंह को मिला है फर्स्ट सेतु पांडुलिपि सम्मान, इनकी नॉन फिक्शन टाइटल है हुकुम देश का इक्का खोटा, हुकुम देश का इक्का खोटा, नीलाक्षी सिंह, याद रखिएगा। गलत विकल्प का चयन करना आपको। पहला त्रिपक्षीय नौसैनिक अभ्यास कौन सा? आईएमटी त्रिलहट, कहां पे? भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया के बीच, तंजानिया में हुआ, दार एस सलाम में। और एक मिलिट्री ज्वाइंट एक्सरसाइज हुई है विजिलेंट स्टॉर्म, किसके बीच में? इंडिया और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच में, लक्षद्वीप में। इनकरेक्ट कौन सा है? दूसरा इनकरेक्ट है। ये जो ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है विजिलेंट स्टॉर्म, ये हुई है साउथ कोरिया और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच में, इंडिया का कोई लेना देना नहीं है, साउथ कोरिया प्लस यूएस के बीच में। और कहां हुई है? लक्षद्वीप में नहीं हुई है, कोरिया में हुई है। लक्षद्वीप में क्यों होगी? सही विकल्प का चयन करना है आपको। फ्रांस ने हाल ही में हरित और सतत विकास के लिए द्विपक्षीय साझेदारी के अंतर्गत देश भर में ऊर्जा संक्रमण परियोजनाओं के लिए भारत को एक बिलियन यूरो प्रदान किए हैं। और भारत सरकार और मणिपुर सरकार ने हाल ही में नई दिल्ली में मणिपुर में एक विद्रोही समूह जेलियांग ग्रोंग है, यूनाइटेड फ्रंट के साथ संघर्ष विराम समझौता इन्होंने साइन किया है, सीज फायर अग्रीमेंट। इसका सही सिर्फ बी है, आपको अब देखना है किसने वन ब्यूरो, ये जो है फ्रांस नहीं दे रहा है, ये ये दे रहा है जर्मनी। गलत विकल्प का चयन कीजिए, select the incorrect option. Norway, Denmark और जी सेवन कंट्रीज ने एक अग्रीमेंट साइन किया है किसके साथ? वियतनाम के साथ। 15.5 बिलियन डॉलर्स का है ये। Rapidly switch from coal power to renewable energy, मतलब जिससे कि कोयला ऊर्जा से नवीन, नवीकरणीय ऊर्जा की तरफ आप बढ़ सकें। और ये जो अग्रीमेंट है ये हेल्प करेगा वियतनाम को to achieve its net zero emissions of carbon dioxide by 2070। शु-, शुद्ध शून्य उत्सर्जन जो है वियतनाम इससे अचीव कर पाएगा। इसका आंसर क्या है? गलत, बी गलत है। तो इससे जो वियतनाम है ये कर तो पाएगा नेट जीरो के एमिशंस, लेकिन 2050 तक का है टारगेट, 70 तक का नहीं है। Uttar Pradesh के किस शहर में कस्तूरी कॉटन इंडिया, कि ब्रांडिंग, ट्रेसेबिलिटी, सर्टिफिकेशन ये सब होगा किसके साथ इसका मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है? prayagraj, गोरखपुर, लखनऊ। तो इसमें से कोई नहीं है क्योंकि ये जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का हुआ है, सीसीआई, और ये जो आपका है टेक्स प्रोसेल, ब्रांडिंग पे, ट्रेसेबिलिटी पे, सर्टिफिकेशन पे, ये है आपकी वाराणसी की, वाराणसी के साथ, सॉरी। हाल ही में अपडेट के संबंध में आपको गलत विकल्प चयन करना है, सारे नेम और पोस्ट दी हुई हैं। बी ट्वेंटी के नए प्रेसिडेंट, पहले चांसलर गति शक्ति के, फिर आपके नए MD CEO Bombay stock exchange के, और पहली president federal reserve of, federal reserve bank की। तो डी गलत है। एन चंद्रशेखर याद रखने हैं आपको, अश्विनी वैष्णव, सुंदराम राममूर्ति याद रखने हैं, सुष्मिता शुक्ला जो है पहली वाइस प्रेसिडेंट और चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर बनी है फेडरल रिजर्व बैंक की, पहली प्रेसिडेंट नहीं बनी है। फिर से अपडेट्स हैं कुछ आपके रिलेटेड पोस्ट, राजविंदर सिंह भट्टी, प्रसून जोशी, संतोष कुमार यादव, शाजी केवी। इसमें आपका पहला गलत है, राजविंदर सिंह भट्टी आपके नए director general of police of Bihar बने हैं। प्रसून जोशी क्या बने हैं? ब्रांड एम्बेसडर उत्तराखंड के। संतोष कुमार यादव नए चेयरमैन एनएचएआई के, और श्री शाजी केवी बने हैं नए chairman N national bank for agriculture and rural development के। सही विकल्प का चयन कीजिए, करेक्ट ऑप्शन पूछ रहा है। विराट कोहली को हाल ही में एक भारतीय टेक ब्रांड नॉइज करके है, उसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। दिनेश कुमार शुक्ला को क्या बनाया गया है? नया chairman atomic energy regulatory board का, परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का। और सुखविंदर सिंह सुक्खू को हाल ही में पंद्रहवां चीफ मिनिस्टर बनाया गया हिमाचल प्रदेश का। ये सवाल आएगा, हमारे test में भी काफी पूछा जा चुका है, तो ये सही है सारे, तो याद रखिएगा। Virat Kohli Noise, Dinesh Kumar Shukla atomic energy regulatory board, Sukhvinder Singh Sukhu fifteenth. गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। भारतीय मूल के लियो वराडकर को हाल ही में स्वीडन का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। सरगम कौशल ने जीता है सरगम कौशल टाइटल मिसेस वर्ल्ड 2022 का, और डीना बॉलूट इनको पहली फीमेल प्रेसिडेंट बनाया गया पेरू का। तो पहला गलत है आपका, क्यों गलत है? ये स्वीडन के नहीं हुए हैं appoint, Leo Varadkar, he is the new prime minister of Ireland. Leo Varadkar, Sargam Kaushal, Dina Boluarte. निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। पुणे में भारत के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के में 75 क्रिएटिव माइंड्स ऑफ टुमारो का दूसरा संस्करण हाल ही में 53 आवर चैलेंज करके पुरस्कार समारोह संपन्न हुआ था, और शॉर्ट फिल्म है डियर डायरी, उसको 53 our challenge for 75 creative minds का जो है अवार्ड आपका मिला है।
तो पहला ठीक है, पहला गलत है, सॉरी, ये आपका पुणे में नहीं हुआ है, this has was, uh, organised in Goa. और ये डियर डायरी आप प्लीज ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, select the incorrect option. Sanjay K Roy, इनको क्या मिला है? रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेरी प्राइज 2021-22 का। और सोशल एक्टिविस्ट है घना की डॉक्टर एलिडा गुएवेरा, इनको क्या मिला है? इंटरनेशनल अवार्ड के आर गौरीअम्मा। तो दूसरा गलत है, याद रखिए, ये ठीक है, संजय के रॉय, इनको याद रखिएगा। और सोशल एक्टिविस्ट है क्यूबा की, ना कि घना की, याद रखिएगा, आ जाएगा ये पेपर में। सही विकल्प का चयन करना आपको। स्पिरिचुअल गुरु जो है गौर गोपाल दास, आपने सुना होगा उनको बहुत, इनको मिला है गांधी पीस पिलग्रिमेज प्राइज 2022, गांधी शांति तीर्थ यात्रा पुरस्कार। और राणा अयूब को क्या मिला है? इंटरनेशनल जॉन ऑब्यूखन, अ, 2022। बताइए, करेक्ट पूछ रहा है ये, तो ये आपका बी करेक्ट है। तो गौर गोपाल दास नहीं है ये, ही इज श्री श्री रविशंकर, ठीक है, आर्ट ऑफ लिविंग वाले जो हैं उनको मिला है गांधी पीस पिलग्रिमेज प्राइज। और राणा अयूब ठीक है, अ, पहले इंडियन जर्नलिस्ट हैं जिनको ऐसा कोई अवार्ड मिला है, जर्नलिज्म से रिलेटेड ये अवार्ड है। हाल ही में अपडेट्स आए फिर से पर्सन्स और उनको दिए गए अवार्ड्स, बहुत सारे रिवाइज कर रहे हैं हम यहाँ पे। अ, BBC sports personality of the year, Miss Earth और विन फ्यूचर स्पेशल प्राइज 2022 का। तो भैया ये सारे ठीक हैं। और बेथ मेड को मिला है BBC sports personality, Mina Sue Choi इनको मिला है मिस अर्थ, और प्रो थालापिल प्रदीप इनको मिला है win future special prize. Important है, इसको देख लीजिए जरा एक बार। अ, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए, select the correct option. Bharat ने हाल ही में नामीबिया के साथ क्या एग्रीमेंट साइन किया है कि हर साल ये लोग 12 चीता लाएँगे, ठीक है ना, हर साल चीते लाने के लिए एक समझौता इन्होंने साइन किया है। भारतीय उच्च आयोग ने हाल ही में विश्व हिंदी दिवस के अवसर पर सबरागुमा विश्वविद्यालय श्रीलंका में हिंदी चेयर स्थापित करने पे, करने के लिए एक समझौते पे, अ, हस्ताक्षर किए हैं। करेक्ट कौन सा है इसमें से? बी करेक्ट है। देखिए इंडिया ने रिसेंटली साइन किया है एग्रीमेंट साउथ अफ्रीका के साथ, 100 चीते लाए जाएँगे 8 से 10 साल में, और अगस्त में 8 चीते आए थे नमीबिया से। तो ये जो अग्रीमेंट है ये नमीबिया के साथ नहीं है, this is with, uh, South Africa. 115 फिर से कुछ अपडेट आ गई हैं, कुछ पर्सन्स और उनको जो पोस्ट दी गई हैं। इंटरिम मैनेजिंग डायरेक्टर अमूल के, नए स्पीकर अरुणाचल प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली के, पहले Indo American lieutenant governor of Maryland और चेयरपर्सन ग्लोबल क्लाइमेट टॉक्स के सीओपी 28 के।
तो ये आपके बी हैं गलत, कुलदीप पठानिया नहीं है, कुलदीप पठानिया हैं नए स्पीकर हिमाचल प्रदेश के लेजिस्लेटिव असेंबली के, और बाकी के एकदम ठीक दिए हुए हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य के माइन मित्र पोर्टल, सबसे इंपॉर्टेंट जरूर आएगा ये पेपर में, को हाल ही में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए डिजिटल initiatives की श्रेणी में सातवें डिजिटल इंडिया अवार्ड 2022 में प्लैटिनम कैटेगरी में चुना गया है? गुजरात, कर्नाटका, यूपी, तेलंगाना। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है ये, uttar pradesh, याद रखिएगा ये चीज, माइन मित्र पोर्टल। गलत विकल्प का चयन कीजिए, select the incorrect option. Prabhu Chandra Mishra को क्या मिला है? नौवा अटल सम्मान पुरस्कार साइंस और रिसर्च की फील्ड में। और अमंडा डूडमेल वेनेजुएला को इन्होंने ये मिस यूनिवर्स का टाइटल इन्होंने जीता है। तो बी गलत है, मिस यूनिवर्स तो आपने देखा होगा। प्रभु चंद्र मिश्रा याद कीजिए पहले तो आप, ये आर बॉनी गैब्रियल हैं यूएसए की, इनको टाइटल मिला है मिस यूनिवर्स का, पहली रनर अप है अमांडा ड्यूडामेल। तो आर बॉनी, बस इतना याद रखिए, आर बॉनी यूएसए की मिस यूनिवर्स। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए, select the correct option. Professor Nilesh B Mehta, इनको क्या मिला है? Thirty second GD Birla award 2022 का। और भोपाल कैंट रेलवे स्टेशन को क्या मिला है? 5 स्टार मिला है ईट राइट स्टेशन में। क्या हो जाएगा आंसर? तो पहला ठीक है बिल्कुल, तो प्रोफेसर नीलेश बी मेहता याद रखिएगा, जीडी बिरला अवार्ड इनको मिला है, साइंटिफिक रिसर्च में इनका कंट्रीब्यूशन बहुत अच्छा रहा है, और ये वाराणसी का कैंट है ना कि भोपाल का। और अभी वाराणसी एक आंसर में और था, तुरंत याद कर लिया करो ऐसे। आईसीसी पुरस्कार 2022 दिया हुआ है, इनकरेक्ट बताना आपको। ICC men cricketer of the year, ये मेंस नहीं होगा, मेंस होगा, मेंस, हाँ मतलब समझ गए ना, men's apostrophe. ICC men's ODI cricketer of the year, ICC men's T twenty I cricketer of the year, ICC men's test cricketer. तो बी गलत है। अब देख लो, मेंस क्रिकेटर हैं आपके बाबर आजम, कहाँ का है? पाकिस्तान का। आईसीसी, अम, ये ओडीआई क्रिकेटर बाबर आजम पाकिस्तान, तो इसलिए गलत है, सेम दोनों हैं। फिर आपका टी ट्वेंटी आई है सूर्य कुमार यादव इंडिया का, और आईसीसी, अ, मेन का test cricketer of the year है, अ, बेन स्टोक्स इंग्लैंड के। और एक है ICC men's emerging cricketer, emerging वो मिला है मार्को जैनसन को, ये आपके वहाँ के हैं, साउथ अफ्रीका के इमर्जिंग क्रिकेटर हैं ये। डैश रेलवे स्टेशन को हाल ही में क्या मिला है? इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा हरित अवधारणाओं को अपनाने के लिए ग्रीन रेलवे स्टेशन का प्रमाण, प्लैटिनम रेटिंग मिली है। विशाखापट्टनम, बेंगलुरु, कोयम्बटूर, भुवनेश्वर। विशाखापट्टनम <clears throat> ठीक है।
निम्नलिखित में से किसे मरणोपरांत पद्म भूषण पुरस्कार नहीं दिया गया है? Not given. Shri Balkrishna Doshi, Shri S M Krishna, Shri Dilip Mahalanobis, Shri Mulayam Singh Yadav. तो एस एम कृष्णा को नहीं दिया गया है, बाकियों को दिया गया है। बालकृष्ण दोषी आर्किटेक्चर इसमें मिला है इनको, गुजरात के हैं। फिर आपका जाकिर हुसैन आर्ट के हैं महाराष्ट्र के। S M Krishna public affairs Karnataka और पोस्थोमसली मिला है दिलीप महालनोबिस को, मुलायम सिंह यादव को पब्लिक अफेयर्स में और श्रीनिवास वर्धन को साइंस एंड इंजीनियरिंग वाले फील्ड में। ठीक है। हाल ही में नियुक्त राज्यपालों के संबंध में सही विकल्प का चयन कीजिए। गवर्नर पूछ रहा है कौन कौन कहाँ के अपॉइंट हुए हैं, सिक्किम, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, असम। जो रिसेंट वाले हैं वो थोड़े से देख के जाना। तो बी ठीक है, अब देख लो जरा। सिक्किम के बने हैं, अरुणाचल प्रदेश के बने हैं lieutenant general Kaivalya Trivikram Parnaik retired, याद रखिएगा। सिक्किम के लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, झारखंड के सीपी राधाकृष्णन, हिमाचल प्रदेश के शिव प्रताप शुक्ल, असम के गुलाब चंद कटारिया और आंध्र प्रदेश के एस अब्दुल नजीर। ये कुछ latest वाले हैं। हाल ही के अपडेट्स के संबंध में गलत विकल्प का आपको चयन करना है। व्यक्ति और उनको दिए गए पद, लेफ्टिनेंट, नए आर्मी के डेप्यूटी चीफ, ये पढ़ लो एक बार, फिर इकट्ठा रिवाइज करने में सही लगता है। तो गलत ये आपका, अब देखो सारे देख लो एक बार। Lieutenant general M V Suchindra Kumar, ये बने हैं नए आर्मी डेप्यूटी चीफ, ठीक है। इंडो अमेरिकन है नील मोहन, ये बने नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यूट्यूब के, यूट्यूब पे देख रहे हो आप ये। और निकोस क्रिस्टोडुलिस, ये बने हैं सिप्रस के नए प्रेसिडेंट। और रुचिरा कंबोज, ये जो हैं, ये नई चेयरपर्सन बनी हैं सिक्सटी सेकेंड जो है ना session United Nation Commission Social Development वाला, उसका, उसके। और इंडिया का प्रेजेंट परमानेंट एम्बेसडर है यूएन का, ये रुचिरा कंबोज। ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। यूनिलीवर का नहीं है यहाँ पे कोई लेना देना। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो यूनिलीवर के बने वो हैं हाइन शुमाकर, शुमाकर, शुमाकर करके याद कर लो, Hein Schumacher. Seventy sixth British film, British Academy of Film, BAFTA awards जो होते हैं उसमें इनकरेक्ट बताओ, best film, best actress, actor, director, ये याद करने होते हैं बस। तो बी गलत है। अब सुनो, बेस्ट फिल्म कौन सी है? All Quiet on Western Front, याद रखना। बेस्ट एक्ट्रेस हैं केट ब्लैंचेट, तार के लिए, Cate Blanchett, C A T E, Cate Blanchett Tar के लिए। बेस्ट एक्टर हैं ऑस्टिन बटलर एल्विस के लिए। बेस्ट डायरेक्टर हैं Edward Berger, All Quiet on the Western Front के लिए, ठीक है। गलत विकल्प बताना आपको। आ गया आपका मल्टी डायमेंशनल पावर्टी इंडेक्स में, जो भारत में, भारत दुनिया के गरीब बच्चों की संख्या में पहले स्थान पर है, ये पूछ रहा है ये। और इंडिया को फोर्टी फोर्थ प्लेस मिला है इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2023 में।
तो ये बी है इसका गलत। अब सुनो ध्यान से, इंडिया का रैंक पहला है सबसे ज्यादा गरीब बच्चे हमारे देश में global multi dimensional poverty index के हिसाब से। और इंडिया को intellectual, international intellectual property index में मिला है फोर्टी सेकेंड। अब भैया ये याद रखना, पिछली बार वर्ल्ड हैप्पीनेस का डायरेक्ट रैंक पूछा था पेपर में। हाल के अपडेट फिर से current affairs हैं, पर्सन और संबंधित पद दिए हुए हैं, देख लो एक बार, फिर साथ में बताती हूँ मैं। <clears throat> तो इसका सी है, अब देखना, गौरव द्विवेदी नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बने हैं प्रसार भारती के, ठीक है। फिर आपके हैं तैयब इकराम, ये पहले प्रेसिडेंट बने इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के, ठीक है। नीरज चोपड़ा ये फ्रेंडशिप एम्बेसडर बने हैं स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड टूरिज्म के। और ग्रेग बार्कले इंटरनेशनल आईसीसी के नए प्रेसिडेंट बने हैं। राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017, इनकरेक्ट बताना आपको, क्या उद्देश्य है? 2025 तक जो है पाँच साल से जो कम बच्चे हैं उनका मृत्यु दर जो है उसको कम करके तेईस लाना है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो होती है ना बर्थ पे, उसे पचास से सत्तर करना है दो हजार पचास, पच्चीस तक जीवन प्रत्याशा जो है। टोटल फर्टिलिटी रेट को एक पे लाना है नेशनल और सब नेशनल लेवल्स पे बाय द ईयर 2025। इनकरेक्ट बताओ भैया, रट लो इस क्वेश्चन को कैसे भी करके, कुछ भी करके। ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे कराए जा रहे हैं, ये याद रखना, ये पूछा चुका है पहले भी। ये तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से गलत विकल्प आ गया, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट सबसे इंपॉर्टेंट है ये। आगरा, जौनपुर, गाजीपुर, श्रावस्ती बताओ। बी गलत है। आगरा के लेदर प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है बिल्कुल। अमेठी का है मूंज, बहुत बार करा दिया ये मैंने अब test में। गाजीपुर की जूट वॉल हैंगिंग है, श्रावस्ती का जो है ट्राइबल क्राफ्ट है, जौनपुर का क्या है? दरियाँ, दरी समझते हो ना, बिछाते हैं जो ऊन की, वो। 129। ये बीसवीं पशुधन गणना, ट्वेंटियथ लाइफ स्टॉक सेंसस की बात हो रही है। As compare to nineteenth livestock census highest decrease जो हुआ है पॉपुलेशन का वो कौन से मवेशी का हुआ है, ये पूछ रहा है ये। तो सुअर की जो पॉपुलेशन है, पिग पॉपुलेशन का हाईएस्ट डिक्रीज हुआ है, याद रखना ये चीज, एज कंपेयर टू आपका नाइनटीन। और पिग के बाद सबसे ज्यादा हुआ है किसका डिक्रीज, आप जानते हैं? शीप। इसका दो याद रख लो, बहुत है। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। ये आपसे कुछ पूछ रहा है, इंस्टीट्यूट्स और उनके जगहें, पहले इनकरेक्ट देखो फिर बता देते हैं आपको सारे। सी गलत दिया हुआ है। सेंट्रल फॉरेस्ट रिसर्च, केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान कैसे गलत कर सकता है कोई? सेंट्रल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट जहां पे एफआरआई है वही है ये, देहरादून उत्तराखंड। सेंट्रल बफलो, मैंने कहा था भैंस हरियाणा, हिसार। सॉइल सैलिनिटी, मृदा की जो लवणता है वो करनाल हरियाणा, ठीक है बिल्कुल। और माइनिंग और fuel research Dhanbad Jharkhand. Cotton research कहाँ पे है पूछे तो नागपुर में, ठीक है।
131 सही विकल्प का चयन करना आपको आ गया। ऑरेंज कलर गाजर का, रेड कलर मिर्ची का, येलो कलर हल्दी का, रेडिश में पंजेंसी, त्रिपिराहट चिरपिराहट, इतनी बार बता दिया है तो मैंने, अब याद हो गया होगा। सी फर्स्ट सेकंड और फोर्थ। अब देखो ऑरेंज कलर कैरोटीन ठीक है, रेड कलर कैप्सेनिन ठीक है, येलो कलर इतनी बार आ गया करक्यूमिन, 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 और पंजेंसी आइसोसाइनेट ठीक है बिल्कुल। और एलिसिन डाइडल सल्फाइड की वजह से क्या होता है, गार्लिक, लहसुन की जो स्मेल होती है, लहसुनी दाल खाते हैं आप लोग, नहीं खाते रेस्टोरेंट में जाके, एलिसिनी दाल, उसका नाम रख दो एलिसिनी दाल, ऐसे याद हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट बता रही हूँ मैं। 132 ये भी कितनी बार आ गया इनकरेक्ट पूछ रहा है, ये अंतर्राष्ट्रीय वर्ष किस किस का कौन सा है, ये देखो और बताओ। इसका आपका हो जाएगा ए। भाई बाजरा वाला जो है फिलहाल का है, मैं बता रही हूँ ना, इस साल बाजरा खाओ, याद रख लो बस, ठीक है। 15 में मिट्टी खाई आपने, 2004 में आपने राइस खाए खूब सारे, 2011 में आपने फॉरेस्ट खाए, और 2024 किसका है, इसे खाना नहीं है, कैमिलिड्स, मैंने आपको बताया भी था। बस। निम्नलिखित में से किन राज्यों में वर्ष 2002 में लोकायुक्त की स्थापना की गई है, बताओ इनमें से किस किस में की गई है 2002 में। तो पहले और दूसरे में छत्तीसगढ़ और हरियाणा में 2002 में की गई थी, फिर जम्मू कश्मीर, सॉरी जम्मू कश्मीर में और उत्तराखंड में, छत्तीसगढ़, हरियाणा, जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड, यूके लिख रही हूं इसमें। वेस्ट बंगाल में 2003 में हुई, झारखंड में हुई आपकी 2001 में। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। कि आपसे पूछ रहा है आयोग, निकाय और संबंधित मंत्रालय, कमीशन बॉडीज और रिलेटेड मिनिस्ट्रीज। अब ये मानवाधिकार आयोग किसके अंडर आता है देख लो एक बार, फिर बताते हैं। ये आपका सी है इसका आंसर, थर्ड और फोर्थ। देखो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन किसमें आता है, ठीक है होम affairs में। डिजास्टर मैनेजमेंट किसमें आता है, होम affairs में। और विजिलेंस किसमें आता है, सेंट्रल विजिलेंस, ये मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल में आता है, समझते हैं आप, मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल, कार्मिक मंत्रालय जिसको कहते हैं। अटॉर्नी general आते हैं लॉ जस्टिस में, विधि और न्याय में। और अंतर्राज्य परिषद जो होती है इंटर state काउंसिल, वो किसमें आती है, वो भी होम affairs में आती है, ठीक है। तो ये पर्सनल वाली जो मिनिस्ट्री है ना, P E R S O N N E L, और अटॉर्नी general आते हैं आपके लॉ और जस्टिस में। बहुत बड़ा बड़ा लिख रही हूँ। सही विकल्प का चयन करना आपको, मिनिमम सारे यहीं प्रिपेयर हो जाएंगे, तकड़ा revision, this is called as तकड़ा रिवीजन। प्रेसिडेंट के लिए कम सबसे किस एज पे आप प्रेसिडेंट बन सकते हैं, minimum age, vice president, governor, Lok Sabha MP और राज्यसभा एमपी, बता दो फटाक से।
तो इसका आंसर सी है, वन टू और फोर। अब देख लो, प्रेसिडेंट आप कम से कम कितनी एज पे बन सकते हो? पैंतीस साल पे। वाइस प्रेसिडेंट <clears throat> पैंतीस साल पे। अच्छा गवर्नर, भाई गवर्नर भी पैंतीस पे ही बन सकते हो। गवर्नर और प्रेसिडेंट सेम ही तो है, वो state में है, वो यहाँ पे। लोक एमपी लोकसभा का पच्चीस साल पे बन सकते हो, राज्यसभा का आप तीस सालों पे बन सकते हो, पैंतीस नहीं है ये। राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र सौंपने वालों का चयन करें, जो अपना त्यागपत्र देते हैं प्रेसिडेंट को। कौन कौन देते हैं बताओ जरा देख के मुझे। सब देते हैं भाई, वाइस प्रेसिडेंट भी देते हैं, प्राइम मिनिस्टर, सुप्रीम कोर्ट के जज, गवर्नर, हाई कोर्ट के जज और public service commission, union commission या ज्वाइंट कमीशन, सबके प्रेसिडेंट को देते हैं अपना त्यागपत्र। गलत विकल्प का चयन करना आपको, लैंग्वेज और कहाँ पे बोली जाती है, तमिल, पुडुचेरी में, ऐसे बताओ देख के। तो ये है सी, गलत ये है। देखो पौंडीचेरी में और तमिलनाडु में बोली जाती है तमिल। हिमाचल प्रदेश में आप बोलते हो डोंगरी, और कहाँ बोलते हो पता है? जम्मू में। फिर आ, ये बोडो कहाँ बोली जाती है आप जानते हैं? असम और वेस्ट बंगाल में, ये असम आएगा यहाँ पे। संथली बोली जाती है आपकी कहाँ पे? संथल ट्राइब झारखंड की, बिहार वेस्ट बंगाल वाला एरिया। और मैथिली बोली जाती है कुछ पार्ट्स में, बिहार के कुछ जगहों पे मैथिली बोली जाती है, बस। 138 गलत विकल्प का चयन करना आपको, आर्टिकल्स दिए हुए हैं 244, 224, 233, 176, बताओ। बी है इसका गलत। अब देखो 244 स्केड्यूल्ड ट्राइब और स्केड्यूल्ड स्केड्यूल्ड एरियाज और ट्राइबल एरियाज का एडमिनिस्ट्रेशन। 224 क्या कहता है? एडिशनल और एक्टिंग जज का अपॉइंटमेंट, अतिरिक्त और कार्यवाहक न्यायाधीशों की नियुक्ति, एडिशनल जज। एडवोकेट general का कौन सा है भैया? एडवोकेट general का है एक सौ पैंसठ, इसके ऊपर लिख दिया 233 डीजे, 233 डीजे, ऐसे याद करो। और 176 में स्पेशल एड्रेस देते हैं राज्यपाल, विशेष अभिभाषण देते हैं। गलत विकल्प का चयन करो। फिजिकल क्वांटिटीज और फॉर्मूला, प्रत्यास्था गुणांक, पृष्ठ तनाव, वेग प्रवणता, दाब प्रवणता, modulus of elasticity, surface tension, velocity gradient, pressure gradient, क्योंकि इसमें हिंदी इंग्लिश में प्रॉब्लम होती है बहुत ज्यादा। सी गलत है। अब मेरी बात सुनना, प्रत्यास्था का गुणांक है प्रतिबल विकृति, क्या हो गया? Stress stress upon strain, surface tension का force upon length, velocity gradient का क्या है? वेलोसिटी अपॉन डिस्टेंस, वेग अपॉन दूरी। प्रेशर ग्रेडियंट का क्या होता है? प्रेशर अपॉन डिस्टेंस। और थर्मल एनर्जी बनाम थर्मल एनर्जी अपॉन मास किसका होता है? लेटेंट हीट का, गुप्त उष्मा का। थर्मल एनर्जी वाला जाएगा तो लेटेंट हीट का होता है। तो ये देख लो एक बार फिर से, ठीक है।
गलत विकल्प का चयन करना है। अब ये सब चीजें किस नियम पे चलती हैं? भाप इंजन, ऊष्मागतिकी का नियम, सोनार, पराश्रव्य तरंगों का परावर्तन, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी, इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति, प्रकाशिक रेशे, प्रकाश का प्रकीर्णन, steam engine, laws of thermodynamics, sonar, reflection of ultrasonic waves, electron microscope, wave nature of electron, optical fibre, scattering of light. ये कहाँ से स्कैटरिंग ऑफ लाइट पे काम करेगा भैया? ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे काम करता है, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टीआईआर बोलते हैं जिसको। बाकी देख के जाओ, ठीक है सारे। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। सबसे अधिक आघात वर्धनीय तत्व, मोस्ट मेलिएबल एलिमेंट, सीजियम। सबसे अधिक क्रियाशील अधातु तत्व, non, non metal element most reactive, fluorine. सबसे अधिक क्रियाशील धातु तत्व, most reactive metallic element, caesium. और सर्वाधिक आयनन विभव वाला तत्व, element with the highest ionization potential, helium. गलत बताओ भाई, कैसे कैसे मेलिएबल सीजियम कैसे हो सकता है? सोना है सोना, और सीजियम है सबसे कम आयोनाइजेशन पोटेंशियल वाला एलिमेंट, न्यूनतम आयनन विभव वाला तत्व है आपका सीजियम। बाकी ठीक है सारे। गलत विकल्प का चयन कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। धातु और संबंधित अयस्क ओर्स दिए हुए हैं। कैल्शियम का एजुराइट, पोटेशियम का स्कोनियाइट, शोनियाइट, मरकरी का सिनेबार, लेड का गलीना। पहला गलत है। कैल्शियम का क्या है और? जिप्सम। और एजुराइट किसका है जानते हैं आप लोग? कॉपर का। बाकी ठीक है। सही विकल्प का चयन कीजिए। ड्यूराल्यूमिन किस किस से मिलकर बनता है? Aluminium, copper, magnesium, manganese. Wood metal, bismuth, lead, tin, cadmium. Magnalium, aluminium, magnesium, nickel and tin. बढ़िया बढ़िया, सारे ठीक। रिवाइज रिवाइज दोबारा से। एल्यूमिनियम, कॉपर, मैंगनीज, ये देखो ए सी एम एम ऐसे करके याद करो, bismuth, lead, tin, cadmium, wood metal. 144 गलत विकल्प का चयन करना आपको। पोटेशियम नाइट्रेट किस लिए यूज होता है? ऑक्सीडाइजर के तौर पे रॉकेट फ्यूल में। सोडियम हाइड्रोक्साइड औद्योगिक सफाई अभिकर्ता, industrial cleaning agent. Sodium carbonate जल की स्थायी कठोरता के उपचार में प्रयुक्त होता है, treatment of permanent hardness of water. Sodium bicarb किस लिए यूज होता है? लीवनिंग एजेंट है ये, खमीर अभिकर्ता। कोई गलत नहीं है, ठीक है बिल्कुल। Potassium nitrate, hydroxide, carbonate, bicarb याद रखना सारे। गलत विकल्प का चयन करना आपको आ गया फिर से। B nine, B seven, B six, D किससे कौन सी बीमारी होती है, किसकी कमी से? देखो मैं फिर कह रही हूँ किससे कौन, किसी का मतलब वो नहीं है, बस वो याद करने के लिए हम बोल देते हैं ऐसे।
और इसमें से नाम पता है इनके? वो सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है? एक मिनट, एक चीज बता दूं थोड़ी सी। ये है आपका कास्टिक सोडा। सोडियम कार्ब क्या है आपका? वॉशिंग, वॉशिंग सोडा। और ये क्या बचा फिर आपका? बेकिंग सोडा, खाने वाला सोडा। हाँ, बी नाइन ये हो गया, ये इसका आंसर आपका हो जाएगा बी। क्यों? विटामिन बी नाइन कौन सा होता है? फॉलिक एसिड, इसकी कमी से एनीमिया होता है। बी सेवन कौन सा होता है? बायोटिन, बायोटिन ऑस्टियोमेलेशिया नहीं होता इसकी वजह से, स्किन और हेयर की प्रॉब्लम होती है। ऑस्टियोमेलेशिया किससे होगा? विटामिन डी से, जिसका जिसका है आपका कैल्सीफेरॉल। अब तो याद हो गया होगा। बी सिक्स क्या है? Pyridoxine, anaemia, skin disease, muscle spasm. Muscle spasm समझते हो? दर्द होना, inflammation. Vitamin D, calciferol, rickets plus osteomalacia. गलत विकल्प का चयन करना आपको। अर्थशास्त्री प्रोफेसर राजकृष्णन ने सातवीं पंचवर्षीय योजना को हिंदू वृद्धि दर के रूप में वर्णित किया है। और 69 में, 1969 में पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान 14 प्रमुख भारतीय बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। बी गलत है। अब देख लो, इकोनॉमिस्ट प्रोफेसर थे राजकृष्णन, जिन्होंने कहा था सेवेंथ फाइव ईयर प्लान को Hindu rate growth, rate of growth. और 14 जो मेजर बैंक थे ना 1969 में कौन सी योजना चल रही थी? फोर्थ फाइव ईयर प्लान चल रहा था तब, फिफ्थ नहीं चल रहा था। फाइव ईयर प्लान सारे याद कर लो। केंद्रीय बजट 2023-24 बताइए। लद्दाख से नवीकरणीय ऊर्जा की निकासी और ग्रिड एकीकरण के लिए बीस हजार सात सौ करोड़ रुपए के निवेश से एक अंतर्राज्यीय पारेषण प्रणाली बनाई जाएगी। इंटरस्टेट ट्रांसमिशन सिस्टम बनाया जाएगा। अनुसूचित जनजातियों के लिए विकास कार्य योजना के तहत अगले तीन वर्षों के लिए प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन के कार्यान्वयन के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। कोई भी नहीं है गलत। याद रखना कि पीवीटीजी आप जानते हैं विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह होता है, पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप्स। कितने हैं इंडिया में पता है आपको? बताइए जरा, और ये देख लेना जरा। केंद्रीय बजट 2023-24। मछुआरों, मछली विक्रेताओं, सूक्ष्म और लघु उद्यमों की गतिविधियों को सक्षम करने के उद्देश्य से 6000 करोड़ के लक्षित निवेश के साथ प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, वेरी इंपॉर्टेंट, की एक नई उप योजना शुरू की गई है, एक सब स्कीम स्टार्ट की गई है। वरिष्ठ नागरिक बचत खाता योजना, senior citizen savings account scheme जो है, <clears throat> उसमें जमा की गई अधिकतम सीमा 15 लाख से बढ़ाकर 30 लाख कर दी गई है। और 5G सेवाओं पर आधारित एप्लीकेशन विकसित करने के लिए 500 लैब स्थापित की जाएंगी, जिनसे नए अवसर, बिजनेस मॉडल और रोजगार संबंधी संभावनाओं को तलाशने में सहायता मिलेगी। इनकरेक्ट है सी। तो लैब जो है ये 500 नहीं होंगी, ये 100 लैब बनेगी। और ये देख लेना 6000 करोड़ की स्कीम है और मैक्सिमम डिपॉजिट 15 लाख से अब 30 लाख है इसमें।
Uttar Pradesh budget अब 2023-24, जल जीवन मिशन में टारगेट सेट किया गया है, प्योर ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड किया जाएगा 2.26 करोड़ फैमिलीज को, ठीक है, टैप कनेक्शंस के साथ। राजस्व अधिवेश रेवेन्यू सरप्लस जो है वो 1.8% है जीएसडीपी का यूपी के। और 18-19 के दौरान बोया गया शुद्ध क्षेत्र 156 लाख हेक्टेयर रहा है, net sown area, net area sown. Correct है सिर्फ पहला। जल जीवन मिशन का याद रखना पक्का से। फाइनेंशियल ईयर 2023-24 का टारगेट है दो पॉइंट दो छह करोड़, ये इसी में खेलेगा आपसे वो। और रेवेन्यू सरप्लस 2.8 है और नेट सोन एरिया जो है 18-19 का हो गया एक सौ पैंसठ, एक सौ छप्पन नहीं एक सौ पैंसठ। चलिए जी, खुशी का सवाल आ चुका है, uttar pradesh बज-, बजट का ही सवाल है ये। वर्तमान मूल्यों पर uttar pradesh राज्य की प्रति व्यक्ति आय कितनी? 66351 per capita income of the state of UP current prices पे। राजकोषीय घाटा कितना? 2.84% हो गया है जीएसडीपी का। अभी ऊपर क्या देख के आए हो? रेवेन्यू सरप्लस 2.8, ये पूछ रहा है 2.84 फिस्कल डेफिसिट हो गया है क्या? सही एक है। अभी ऊपर सरप्लस देखा 2.8 था तो फिस्कल डेफिसिट नहीं है ये, इतना फिस्कल डेफिसिट नहीं है, फिस्कल डेफिसिट 3.8 है, तो एक बढ़ गया ऊपर से अब 3.84 या 3.8 कैसे भी समझ लो। और 66351 जो है पर कैपिटा इनकम है, ये इंपॉर्टेंट फिगर है, पूछ सकता है पेपर में, ठीक है। तो यहाँ test हो जाता है हमारा खत्म। मेरे हिसाब से बढ़िया लगा होगा test इस बार, थोड़ा मैंने जल्दी कराने की कोशिश करी है क्योंकि टाइम भी कम बच रहा है और जिससे सब कुछ हो भी जाए और थोड़ा रिविजन भी हो जाए, ठीक है। और हंसते रहो, कोई दिक्कत नहीं है, सब चिल है मामला। फोड़ के आना पेपर बढ़िया तरीके से, बढ़िया सी मुस्कुराहट रखो पेपर के ऊपर, क्या कहते हैं सर, चढ़ के बैठ जाना। चलिए जी, thank you so much, have a nice time.